हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अनअकैडमी पे। मैं Deepak Kumar Singh. तो my dear future IAS officers, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज के session में हम लोग Lecture-2 स्टार्ट कर रहे हैं। तो कभी भी टाइटल से कंफ्यूज मत होना session के, क्योंकि पहला लेक्चर 2 घंटे का ऑलरेडी गया तो उसमें बहुत कुछ नहीं हो पाया था, तो भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हाँ, लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ 4 डेज में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। आफ्टर 4 डेज मैं आपके साथ में ये NCERT शेयर करूंगा, तो एक बार आप ये NCERT देख लेंगे, ठीक है। तो आपको खुद ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि 4 दिन में एक बुक इतने अच्छे से कंप्लीट हो पाएगी, तो वो केवल बेस्ट पॉसिबल तरीका यही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि केवल मैं कराता हूँ, बहुत लोग कराते हैं, ठीक है। मैं भी कहीं ना कहीं जब मैं अपनी तैयारी करता था तो उस समय बहुत से ऐसे टीचर थे जो सच में उस लेवल पे मेहनत करते थे और बच्चों का आउटपुट भी निकलता था। तो उसी दिशा में मैं बस थोड़ी सी मेहनत कर रहा हूँ ताकि आपका एक कॉन्फिडेंस मैं बिल्डअप कर पाऊँ, खासकर modern history और मेरे जो सब्जेक्ट है इकोनॉमी और इंडियन इंडियन सोसाइटी और एथिक्स में। तो शायद मेरे जो सब्जेक्ट होंगे उसमें आपको वो उस लेवल का एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप तो होता दिख रहा होगा, ठीक है। हाँ, आप बताएंगे मुझे चैट बॉक्स में, उसमें आपको एक कॉन्फिडेंस तो बिल्डअप होता दिख रहा होगा। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे give your UPSC CSE 2024 preparation, क्योंकि नवंबर 24 से नया बैच स्टार्ट हो रहा है, आरंभ और एक्सपीडिशन बैच, ठीक है। तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बस आपको यूज करना होगा कोड DEEPAK1। अगर आप अभी केवल ऑप्शनल लेते, सॉरी जीएस लेते हैं, लाइक अगर आप ऑप्शनल कोर्स को नहीं लेते हैं, केवल आप जीएस लेंगे तो 18 मंथ का प्लस वो Iconic आपको 49 और 55 में मिल रहा है। देख रहे हैं डिफरेंस भी ज़्यादा नहीं है, ये बेनिफिट आपको मिल रहा है। Nothing can stop you from chasing your UPSC CSE dream. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मंथली इंस्टॉलमेंट जो है आपका, ठीक है, वो यहाँ पे बेनिफिटेड है। 8585 पे आप कॉल करके अपने कोर्स की जो इंस्टॉलमेंट है उसे आप मंथली कन्वर्ट करा सकते हैं। इसके अलावा मुझसे जुड़ने के लिए, मुझसे कोई डाउट पूछने के लिए, ठीक है, या फिर टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, DEEPAK1 UPSC। आप ये सर्च करोगे तो आपको ये चैनल इजीली मिल जाएगा। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे, हम्म, क्लियर है। अब यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले rise of nationalism in India. अब नेशनलिज्म में मैंने आपको कल जो टॉपिक कराए, तो देखो हम लोगों के टॉपिक कितने हो गए, हम लोग के इतने टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिए, मतलब ये आज करना है, इतने टॉपिक कल कंप्लीट हुए थे। तो अगर अब आपसे पूछा जाता है कि आखिर नेशनलिज्म इंडिया में कैसे आया, means a group of people having common thought, common aspirations, common belief, common knowledge is called nationalism. तो एक ग्रुप ऑफ पीपल की इंट्रिंसिक फीलिंग है। नेशनलिज्म को लेकर एक बहुत अच्छा शब्द है, समझिएगा कि जैसे अगर मुझे भूख ना लगी हो तो मैं खाने की ओर नहीं जाऊंगा, और अगर मुझे कोई खाना दे देता और भूख लगी हो, वो ये बोले कि मैंने तुम्हारा भला किया, और एक समय जब मुझे भूख ना लगी हो तब कोई खाना दे दे, तो उसमें कोई भलाई का काम नहीं है। कहने का मतलब क्या है, थोड़ा सा कनेक्ट करेंगे। मैं ये कहना चाहता हूं कि जब ब्रिटिश ने बोला कि भारत में जो नेशनलिज्म है वो हम लेकर आए, तो फिर हमने बोला कि भाई अगर हमें भूख ही ना लगी होगी, अगर मैं पढ़ने ही नहीं आऊंगा तो तुम क्या पढ़ाओगे, अगर मैं खाने ही नहीं आऊंगा तो तुम क्या खाना दोगे। तो जब तक हमारे अंदर ये फीलिंग डेवलप ना हो, ठीक है, एक होने की, तब तक तुम एक कैसे कर सकते हो। आज हमारी रेलवे कनेक्टिविटी है, लेकिन आज भी आप देख रहे हैं कि इंडिया में रीजनलिज्म भी है, जहां पे लोग क्षेत्रवाद की बात करते हैं। मतलब भारत के इसी देश में कोई भारत की जगह अपने राज्य की, अपने स्टेट की बात करता है। तो इसीलिए समझेंगे कि जो नेशनलिज्म की फीलिंग है, जो हम लोगों ने स्टार्ट किया था कल, तो ये जो नेशनलिज्म की फीलिंग है ना, ये एक इंट्रिंसिक फीलिंग है। क्लियर है? हाँ, इंट्रिंसिक फीलिंग है जो हम सभी के अंदर एक कॉमन चीजें निकाल देती है। ठीक है, means a group of people, ठीक है, intrinsic feeling of a group of people having common thought, common aspirations, common belief, common knowledge is called nationalism. Connect कर पा रहे हैं आप? Is called nationalism. It means कि ये जितने भी पॉइंट आपको यहां पे दिख रहे हैं, इसमें आप देखेंगे सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड में जब ब्रिटिश ने हमारा एक्सप्लॉयटेशन किया तो क्या हम एक होंगे? जी हां। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप ऑफलाइन क्लास में हैं, आपसे वादा किया गया 2023 का बैच चल रहा है और आपको पढ़ाया जाएगा कंप्लीट, और आप एक दूसरे को नहीं जानते हैं, क्लास में 100 बच्चे हैं, अचानक से एडमिशन हो गया आपका, सब कुछ हो गया, फिर मैं बोलूं देखो यार 2024 के लिए प्रिपेयर करो, तुमसे तो ना हो पाएगा, और हम 2024 में सिलेबस करेंगे। तो जो एक दूसरे को जानते नहीं थे ना, वो भी बोलेंगे अरे यार देखो धोखा दे गए। तो जिनके अंदर कोई टच नहीं है ना, वो भी गेट टुगेदर हो जाएंगे, वो भी यूनाइट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि एक्सप्लॉयटेशन हुआ। तो ये रियलिटी है, जब भी किसी नेशन में एक्सप्लॉयटेशन होता है, लोग एक दूसरे के साथ में आ जाते हैं। और इस यूनिटी को हमारे यहां पे इस समय जो यूनिटी आई थी, ये ब्रिटिश के खिलाफ में आई थी, जिसे हम राइज ऑफ नेशनलिज्म का नाम लेते हैं। समझ रहे हैं आप? जी हाँ, राइज ऑफ नेशनलिज्म का नाम लेते हैं। तो राइज ऑफ नेशनलिज्म में ये सारे बैकग्राउंड हमने चेक किए, फिर कैसे एजुकेशन ने रोल हमारे यहाँ पे प्ले किया, जिसमें हमने देखा कि प्री ब्रिटिश इंडिया में एजुकेशन क्या था, मैकॉले सिस्टम क्या था, मिडिल क्लास कैसे राइज हुआ, उसके बाद फिर जो मिशनरीज थी उनका क्या कंट्रीब्यूशन था, और फिर हमने देखा कि social and religious reform movement में हमारे यहाँ पे लोगों के बीच में एक अवेयरनेस क्रिएट की गई। क्लियर है? अवेयरनेस क्रिएट करने का मतलब अगर आपको ये पॉइंट समझना है तो मैं एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं।
एक बुक है इमेजिन्ड कम्युनिटी, नाम है पर्सन का बेनेडिक्ट एंडरसन। बेनेडिक्ट एंडरसन ने अपनी इस बुक इमेजिन्ड कम्युनिटी में क्या बोला कि भारत को ले लो और यूरोप के ले लो। अगर हम यूरोप की बात करें तो फ्रेंच बोलने वाले फ्रांसीसी, मतलब फ्रांस में फ्रेंच बोली जाती है, जर्मनी में जर्मन बोली जाती है, पोलैंड में पॉलिश बोली जाती है, ठीक है, इटली में इटालियन बोली जाती है, इंग्लैंड में इंग्लिश बोली जाती है। जैसा देश वैसी भाषा। भारत को ले लो, इतनी सारी भाषाएं हैं। तो आखिर इंडिया एक लॉजिकली नेशन तो था ही नहीं, जैसे नेशन वेस्टर्न कंट्रीज में होते थे, तो फिर भारत कैसे एक हो गया? तो कहते हैं बेनेडिक्ट एंडरसन कि इसमें सबसे ज्यादा जो रोल निभाया ना, वो रोल ऑफ प्रेस ने निभाया। रोल ऑफ प्रेस ने मतलब जैसे फॉर एग्जांपल, क्या बच्चों निर्भया हत्याकांड के बाद में दिल्ली को लेकर कम से कम दो तीन साल तक बहुत ज्यादा खबरें उड़ी कि दिल्ली में निर्भया हत्याकांड हुआ, दिल्ली सुरक्षित नहीं है, अब ये दिल्ली महिलाओं के लिए रहने लायक नहीं है। तो क्या आप खुद आपने महसूस किया होगा आपके पेरेंट्स के, इवन आपके खुद के जो सोच है दिल्ली के लिए बदल गई। मैंने देखा है कि उसके बाद बहुत से बच्चे जो आईएएस करने दिल्ली जा सकते थे, खासकर लड़कियों में, पेरेंट्स ने जाने से मना कर दिया। एक पर्टिकुलर एक, एक कहते हैं ना कि एक नजरिया दिल्ली को लेकर बदल गया। तो इसी प्रकार से बेनेडिक्ट एंडरसन कहते हैं कि जब ये सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म आया, जब लोगों ने प्रेस का प्रयोग किया, राजा राम मोहन रॉय जर्नलिज्म लेकर आए, लोगों को अवेयर किया गया, लोगों को उनकी बुराई के बारे में बताकर उनको अच्छाई की ओर ले जाया गया, तो एक इमेजिन्ड कम्युनिटी एक होती है। तो रोल ऑफ प्रेस ने हमारे माइंड में खाका तैयार कर दिया, बिकॉज जब प्रेस बोलता था exploitation in Madras, 3.5 million people died during famine in Madras, at the same time Lord Lytton exported wheat to England. 1.5 million people died in Odisha, at the same time British exported pound, million pounds of wheat in England. हमने बोला अरे वहां के भी लोग मर रहे हैं, यहां पे लोग मर रहे हैं, ह्यूमैनिटी का ग्राउंड सेट हुआ, नर सेवा नारायण सेवा, ये लोग परलोक में अंतर खत्म कर दिया गया। स्वामी विवेकानंद का कंसेप्ट नर सेवा नारायण सेवा, सेवा ने इहलोक और परलोक के बीच का अंतर खत्म कर दिया। पहले लोग भगवान की पूजा करते थे, इंसान का गला काटते थे। हम स्वामी विवेकानंद ने बोला नर की सेवा करो नारायण की सेवा के बराबर है, जो उह लोक और इह लोक इसके बीच का गैप ही खत्म कर दिया। बोला तुम भगवान की पूजा करो, किसी की हत्या कर दो, कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए अगर तुम भगव-, एक, एक, एक इंसान की तुम मदद करो, एक इंसान की तुम रक्षा करो, एक इंसान के लिए, इंसान के लिए तुम कभी बुरा मत सोचो, बस तुम इतना कर दो तो मान लो तुमको भगवान मिल गया। Salvation through social work.
लोगों के बीच की दूरियों को खत्म किया गया। जर्नलिज्म से ब्रिटिश के एक्सप्लॉयटेशन के खिलाफ में लोगों को यूनाइट किया गया। ये जो लोग अलग-अलग भाषाएं बोलते थे, अलग-अलग पहनावा पहनते थे, अलग-अलग खाते थे, अलग-अलग रहन-सहन था, ये सब एक हो गए और इन सब लोगों ने एक होके भारत राष्ट्र बनाया। और भारत राष्ट्र बनने से पहले, खैर बहुत पुराना है, हम तो जम्बू द्वीप की अवधारणा है, अखंड भारत है हमारा, लेकिन इस अखंड भारत के बीच में जब अंग्रेजों ने इसको खंडित करना सोचा तो हम एक हुए और इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। आया क्या समझ में? यस, समझ में आया आपको? आप कनेक्ट कर पा रहे हो तो session को लाइक कर देना। <laughs> ठीक है, यस, अभी क्लियर हुआ जी हाँ। तो यहां से नेशनलिज्म स्टार्ट होता है और आज हम बात करेंगे यहां से other decisive factors, birth of Indian association और दादा भाई नौरोजी और ड्रेन थ्योरी। तो आज आपको एक पूरा जर्नी क्लियर होगा और फिर हम लोग सेकेंड यूनिट पे भी चलेंगे। चलिए तो देखते हैं आगे, इसमें यहां तक हो गया था, आज यहां से बात करेंगे other decisive factor of the rise of nationalism. राष्ट्रवाद के उद्भव के पीछे और कौन से कौन से कारक थे, मतलब कौन से ऐसे कारण थे, फैक्टर्स थे, कारक थे जिनसे राष्ट्रवाद का उदय हुआ। सबसे पहला कारण था हमारे सामने मेमोरीज ऑफ 1857। मेमोरी, मेमोरीज ऑफ 1857 मतलब 1857 की वह एक याद जो हमारे जहन में अब तक थी। वो याद क्या थी, थोड़ा सा देखेंगे। लिखा हुआ है कि the outrages committed by the British army after putting down the revolt remained unavenged. British army ने जो भारतीयों का एक्सप्लॉयटेशन किया था, जब 1857 की क्रांति खत्म हुई थी, लोगों को पेड़ों में फांसी पे लटका दिया जाता था, दो दो तीन तीन गांव के पुरुषों की हत्या कर दी जाती थी, गांव से गांव लोगों की हत्या करते साफ करते जाते थे ब्रिटिश। ब्रिटिश ने भयानक नरसंहार किया और उस नरसंहार के बाद में पूरा भारत जो था वो शांत बैठ गया और अंदर से एक भावना आई, कुछ तो कसर रह गई है। वो भावना क्या थी? बदले की। मतलब 1857 की याद में भारत के लोग बदले की आग में झुलस रहे थे। जिन्होंने अपनों को खोया, उन अपनों के खोने के गम में वो बदला लेना चाहते थे। सेकेंड पॉइंट है, even the court martial law and formalities were not observe. जो लोग पकड़े गए उनको कोर्ट में पेश करने की जगह उनकी हत्या कर दी गई। कोर्ट में पेश किया गया तो रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो नहीं किया गया, सबको एक समान एक बराबर सजा दी गई।
और सभी के साथ में बुरी तरीके से आंदोलनकारियों का रिप्रेशन हुआ। ये किया था उस समय ब्रिटिश ने, ठीक है। यस, देखेंगे, इट इज वर्थ रिकॉलिंग। देखिए एल्फिस्टन के शब्द, ये हम लोग के शब्द नहीं है, ये एल्फिस्टन के शब्द है जो गवर्नर था उस समय बॉम्बे प्रेसिडेंसी का। क्या कहता है? कहता है एक सर जॉन लॉरेंस को उसने लेटर लिखा था जो फ्यूचर वाइसरॉय बने 1864 में, about British siege of Delhi during June September. जून से सितंबर के बीच में अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश ने दिल्ली को सीज किया। A wholesale vengeance is being taken without distinction of friend or foe. As regard the looting, we have indeed surpassed the Nadir Shah. क्या ये स्टेटमेंट कुछ सोचने पे मजबूर नहीं करता? जी हां, एल्फिस्टन कहता है अपने शब्दों में, जब हमने दिल्ली को अपने कब्जे में लिया तो हमने दिल्ली में ऐसा कोहराम मचाया कि ना हमने दोस्त देखा और ना हमने दुश्मन देखा, और हमने सभी के साथ में एक बराबर एक तरीके से उनका दमन किया। और दमन करने और इस बदले की आग में हम इतना आगे बढ़ गए थे कि हमने एक समय तो नादिर शाह को भी पीछे कर दिया। अब आप समझ सकते हैं कि एल्फिस्टन के स्टेटमेंट में अगर नादिर शाह जब वो दिल्ली में आया था, उसने कत्लेआम मचाया था, कुछ दिन तक दिल्ली में सन्नाटा पसर गया था, मौत जो थी वो तांडव खेल रही थी, वही मौत का तांडव एक बार अठारह सौ सत्तावन में देखने को मिला। तो इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लोगों में अभी भी एक भावना थी कि ये क्रांति जिसमें जो ब्रिटिश ने हमारे साथ गलत किया है, ये अभी बदले की आग पूरी नहीं हुई है, अनअवेंज है। कनेक्ट हुआ क्या? कनेक्ट हुआ क्या? Okay, thank you so much. Next देखेंगे Macaulay system of education. Macaulay का सिस्टम ऑफ एजुकेशन आया और मैकॉले ने बोला भारतीयों को इंग्लिश में पढ़ाओ। इंग्लिश की जो पॉलिसी थी वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन की थी, मतलब हमारे लोग नौकरियां लेते थे, सरकारी नौकरी करते थे, और जब वो विभाग में जाते थे तो गोरे और कालों के बीच में मतभेद होता था। उनकी सैलरी हमसे ज्यादा होती थी, हमारी सैलरी कम। उनकी पोस्टिंग प्रमोशन होते थे, अच्छी जगह अच्छा प्रमोशन होता था, हमारा नहीं होता था। हमें वो हमारे वर्किंग आवर ज्यादा थे, उनके वर्किंग आवर कम थे। कहने का मतलब कि इंडियंस के ऊपर ऊपर ऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी नो प्रिविलेज, और ब्रिटिश के पास में all privilege with minimum responsibility, वो भी जो अपर लेवल पे थे उनके पास में, बाकी तो एंजॉय कर रहे थे। They looting India day by day, हर दिन वो भारत को लूट रहे थे, चाहे प्रशासन के आधार पे हो चाहे जैसा हो। आगे देखेंगे इसमें, ठीक है, the systematic exclusion of the Indians from higher official post, anti Indian policy.
जो हायर ऑफिशियल पोजीशंस थे वहां से भारतीयों को निकाला गया, वहां, वहां पे भारतीयों को इंटर करने नहीं दिया गया। बोला गया जो हायर पोजीशन है वहां पे अगर भारतीय आ जाएगा, अगर इंडियंस आ जाएंगे तो एडमिनिस्ट्रेशन का इंडियनाइजेशन हो जाएगा, और जब ये इंडियनाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हो जाएगा तो कोई भी देश ब्रिटिश के लिए काम नहीं करेगा, वो भारत के लिए, मतलब वो जो ब्यूरोक्रेसी है वो भारत के लिए काम करेगी, ब्रिटेन के लिए नहीं करेगी। क्या ये सच है? जी हाँ। इसको लेकर मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा, शायद आपने कॉर्नवालिस का नाम सुना हो। कॉर्नवालिस ने दीवानी, ठीक है, मतलब पहले एक ही होता था डीएम जो दोनों काम देखता था, मतलब वो मजिस्ट्रेट का भी काम देखता था, जुडिशियल भी संभालता था और एडमिनिस्ट्रेशन भी संभालता था, रेवेन्यू का, रेवेन्यू जुडिशियल दोनों देखता था। कॉर्नवालिस ने बोला नो, अब जो डीएम होगा, जो डीसी होगा, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, वो रेवेन्यू का काम संभालेगा और जुडिशियल का काम, काम के लिए एक नई पोस्ट आई जिसे हम कहते हैं डिस्ट्रिक्ट जज। तो एक जज अपॉइंट किया गया। अब जुडिशियल काम जज देखेगा और डीसी केवल कलेक्शन का काम देखेगा, और जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर अपने इलाके में जितना कलेक्ट करेगा उसका वन परसेंट उसका कमीशन होगा। अब कलेक्शन होता था उस समय करोड़ों रुपए में, और उस करोड़ों रुपए में एक परसेंट, मतलब उस समय कॉर्नवालिस ने इंडिया में आईएएस की पोस्ट को इतना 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 अच्छा बनाया कि उसके बाद से तो आईएएस की होड़ मच गई। देख रहे हैं किस प्रकार से आप लगे हुए हैं, ठीक है, यस, क्लियर है, हम्म, गेटिंग द पॉइंट? जी हाँ, आ गया समझ में। तो उस पोस्ट पे किसी भी इंडियंस को ये जाने नहीं देना चाहते थे। When Indians were participating in civil services, और इंडियंस मान नहीं रहे थे, वो रोक रहे थे, हम मान नहीं रहे थे। जब उनके रोकने के बाद भी हम सिविल सर्विस का पेपर देने गए तो उन्होंने हमारी उम्र कम कर दी, नाइनटीन कर दी। बोला कि मैक्सिमम एज लिमिट नाइनटीन, उन्नीस साल। उसमें भी आपको rifle shooting, horse riding, Latin language में पेपर देना है। आज यहां पे एक पेपर कंपलसरी कर दिया जाता है सीसेट, तो मानो पसीना आ जाता है, लगता है कि जमीन निकल गई पैर के नीचे से, और वहां पे इतनी सारी चीजें होती हैं। उसके बाद भी इंडिया में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने सबसे पहले, ठीक है, पेपर दिया, सबसे पहले पार्टिसिपेट किया सिविल सर्विस एग्जाम में, और सत्येंद्रनाथ टैगोर ने 1863 में आईसीएस का एग्जाम क्लियर किया। तो इतनी सारी बाधाओं के बाद भी हम इंडियंस पीछे नहीं थे और हमने वहां पे अपना सिलेक्शन, अपना हंड्रेड परसेंट दिया। हम वहां से तब से लड़ रहे इस पोस्ट के लिए। आज तो मामला बहुत हल्का हो गया, बस आज पढ़ लो आप शिद्दत से, आप बन जाओगे। पहले तो मामले बहुत अलग थे। ओके, यस, नेक्स्ट आप देखेंगे when Indians were participating in civil services with the view debarring the Indians from the entering, ठीक है, एज लिमिट रिड्यूस टू 90।
Similarly despite request from Indian educated middle class, मतलब भारत का जो एजुकेटेड मिडिल क्लास था वो रिक्वेस्ट कर रहा था कि सर प्लीज आप इसकी उम्र जो है उसको बढ़ाओ और दूसरा पेपर इंडिया में रखो, क्योंकि 19 साल का लड़का इंग्लैंड पेपर देने जाए यह पॉसिबल नहीं है। ब्रिटिश ने उस रिक्वेस्ट को मानने से मना कर दिया। एनसीईआरटी की लाइन कहती है कि साइमल्टेनियसली इन इंडिया, ठीक है, मतलब एग्जामिनेशन जो होगा सर सेंटर वो इंडिया में भी रखिए, but the imperial government refuse to concede the request. Ripon के टाइम में होगा, चेंज आएगा लेकिन अभी नहीं आएगा। अच्छा, रिप्रेसिव रेगुलेशंस, अब यहां तक ही हो गया, ये पॉइंट हो गए इन तीनों के, तो मैं यहां से अलग कर दूं आप ताकि कनेक्ट कर पाओ, ये इसके पॉइंट हैं, ठीक है। हाँ, तो ये आपको दिख रहा है कैसे मैकॉले का सिस्टम ऑफ एजुकेशन ने जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो कहीं ना कहीं ब्रिटिश ब्यूरोक्रेसी के रूप में उसको कन्वर्ट कर दिया। मतलब जो ब्यूरोक्रेसी है वो पूरी तरीके से ब्रिटिश को एक हिसाब से डेडिकेट कर दी गई थी, मान लीजिए। नेक्स्ट है repressive as well as exploitative measures against Indians, ठीक है, भारतीयों के खिलाफ में रिप्रेसिव, रिप्रेसिव रेगुलेशन मतलब सेक्शन 124 ए। क्या बेटा अभी सुप्रीम कोर्ट अभी न्यूज में था, इंडियन पिनल कोड 1870 के सेक्शन 124 ए के तहत हम किसी को देशद्रोही कह सकते हैं। सेडिशन का जो लॉ है, सेडिशन के जो चार्जेस हैं, देशद्रोह के जो चार्ज हैं, वो यहीं पे लगाए जाते हैं। अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई इसका प्रयोग जो हो रहा है वो अननेसेसरी और कई मामलों में जहां देशद्रोह नहीं बनता है वहां पे भी इसका प्रयोग हो रहा है, ठीक है, यस। तो 124 ए आ गया जहां पे भारतीयों को देशद्रोह बोला, देशद्रोही बोला गया। नेक्स्ट देखेंगे वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आ गया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट क्यों आया? लॉर्ड लिटन बंगाल में फेमाइन, मद्रास में फेमाइन, मद्रास से अनाज को लेकर इंग्लैंड भेज दिया गया। बंगाल में फेमाइन, बंगाल से जो पैसा कमाया गया वो महारानी को कैसरे हिंद की उपाधि के लिए खर्च कर दिया गया। पैसा लेविशली बहुत बुरी तरीके से खर्च हो रहा था। बंगाल की जनता के पास में खाने को रोटियां नहीं थी और उस समय ब्रिटिश इन पैसों को महारानी के उस तख्तो ताज कैसरे हिंद और उसकी वाहवाही के लिए खर्च कर रहा था। इस पैसों को जब खर्च किया गया तो हमारे यहां पे जर्नलिस्ट ने लिखा इसको, कहा ये काला समय है, ये अंधकार है। जिस बंगाल से जितना पैसा उगाती है ब्रिटिश सरकार, आज उसी बंगाल में ये कैसा, मतलब ये कैसा ताज है महारानी के सर पे जो लाखों लोगों की इस मृत शरीर के ऊपर रखकर सजाया जा रहा है। क्या महारानी के इस ताज में वो फूल हैं या वो कांटे हैं जो लाखों लोगों के मृत शरीर के कारण बनाए गए हैं, के ऊपर सजाए गए हैं? अब आप खुद ही कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ क्लियर जी, ओके बेटा। अभी एनसीईआरटी का क्लास ना रात को 9 से 11 चलेगा, ठीक है, 4 दिन चलेगा। कल जो क्लास होगी कल संडे को होगी, लेकिन कल क्लास 5 बजे है, ठीक है ना। कल की क्लास 5 बजे या फिर आप लोग बोलो तो 9 बजे रख दूंगा, जैसा आप लोग बताओ। 5 बजे है वैसे कल 9 बजे रख दूंगा, और फिर मंडे को नहीं है, ट्यूसडे को रात को 9 बजे है। 4 session पूरी एनसीईआरटी फिनिश, ओके। हाँ चलो देखो, अब देखेंगे abolition of the custom duty. अच्छा अभी यहां यहां पे समझेंगे, ये सेडिशन, ये सेक्शन 124 ए सेडिशन लॉ और vernacular press act. Vernacular press act क्या था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट में क्या बोला गया ब्रिटिश की तरफ से, ठीक है, कि ब्रिटिश ने बोला कि vernacular press act, press act में जो भी रीजनल वर्नाकुलर लैंग्वेज के न्यूज़पेपर है, मतलब मराठी, बंगाली, पंजाबी, ठीक है, इनको बैन कर दिया जाएगा, केवल इंग्लिश न्यूज़पेपर छपेंगे। इसी समय एक पत्रिका आती थी, अमृत बाजार पत्रिका, सुना होगा आपने, एबीपी न्यूज जो आज है, आज चैनल है एबीपी न्यूज। ये जो पत्रिका थी ये पहले आती थी बंगाली में, ठीक है, कुछ इसके इश्यूज हिंदी में भी आते थे, लेकिन इसको रातों रात बदल दिया गया इंग्लिश में ताकि बचाया जा सके, क्योंकि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ने बोला कि सारे रीजनल न्यूज़पेपर को बैन कर दिया जाए। क्यों? क्योंकि जो ये देसी भाषा में पेपर लिखे जाते थे वर्नाकुलर लैंग्वेज में, ये ब्रिटिश की बुराई कर रहे थे, खासकर लिटन की, जिसमें ऐसे ऐसे शब्द का प्रयोग किया जा रहा था कि लाखों लोग मर रहे हैं और महारानी के ऊपर पैसा जो है बंगाल दरबार में बिना मतलब के और लग्जरी मतलब लेविसली उस पैसे को बहाया जा रहा है। उस पैसे का कोई मोल नहीं है, ये पैसा नहीं है, ये बंगाल के लोगों का खून है जो बह रहा है और बस बहता जा रहा है। इस तरह की बातों को रोकने के लिए जनता उग्र ना हो, जनता में ब्रिटिश के खिलाफ में कोई बात ना हो, महारानी आ रही है, महारानी तक ये बात ना पहुंचे, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित कर दिया गया। डिटेल में हम लोग इसको देखेंगे स्पेक्ट्रम session में, क्योंकि एनसीईआरटी फाउंडेशन चल रहा है, आपका कंसेप्ट डेवलप हो रहा है यहां पे, ठीक है। हाँ क्लियर यस, नेक्स्ट देखेंगे, Abolition of custom duty on cotton manufacturers imported from England and levy of ex, uh, excise duty of cotton fabrics manufactured in India created nationwide dis-, discontent. देख रहे हैं आप, कस्टम ड्यूटी की एबॉलिश करने की मांग उठी। हमने बोला कि भाई कस्टम ड्यूटी को एबॉलिश करो, ठीक है, हाँ, abolition of custom duty on cotton manufacturers imported from the England, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, देखो जो इंग्लैंड से कॉटन इंपोर्ट किया जाता था उस पे जो कस्टम ड्यूटी खत्म की गई थी उसको फिर से लगाई, ठीक है। And levy of excise duty on cotton fabrics manufactured in India created nation wide discontent. तो इन्होंने क्या किया, बाहर से आने वाले कॉटन पे कस्टम ड्यूटी खत्म कर दी ब्रिटिश ने, और इंडिया में उगाए जाने वाली चीजों पे और एक्साइज ड्यूटी मतलब उत्पादन कर लगा दिया। तो मतलब हम अगर अपने यहाँ पे कॉटन की चीजें बनाएंगे तो हमें टैक्स देना पड़ेगा, और ब्रिटेन से जो गुड्स आएंगे उसमें एबोलिशन हो गया कस्टम ड्यूटी का। हमने कहा नहीं ये तो गलत है, इसके खिलाफ में विद्रोह होगा, आवाज तो उठेगी लोगों के बीच में। ये कारण तो बने, ये वो कारण है जो उस समय लोगों के बीच में हमारे नेशनलिस्ट फैला रहे थे और लोग अवेयर हो रहे थे, ठीक है जी हाँ। तो ये क्या समझ में आया आपको? तो ये हमारे other decisive factors for the rise of nationalism के तीन पॉइंट हम लोगों ने अभी कवर किए। अठारह सौ सत्तावन की याद, memory, Macaulay system of education, repressive as well as exploitative measures against the Indians. Okay, या I hope you get the point. Next, role of press. अब मैं बात करूंगा आपके सामने कि प्रेस का क्या रोल था। अभी मैंने आपको बताया बेनेडिक्ट एंडरसन, मैं नाम लिख देता हूं ताकि आप कनेक्ट कर पाओ। बेनेडिक्ट एंडरसन बुक है, क्या कहते हैं उसको, हाँ, बेनेडिक्ट एंडरसन की बुक है इमेजिन्ड कम्युनिटी। इसी में इन लोगों ने बताया कि भारत जो है India logically is not nation. क्यों? अलग-अलग भाषा के, अलग-अलग पहनावे के विभिन्न प्रकार के लोग भारत में मिलते थे, और इस अलग-अलग तरह के लोगों को एक कैसे किया, तो यहां पे प्रेस का रोल है। कैसा रोल था प्रेस का बेटा? तो हमारे यहाँ पे जर्नलिज्म ने it helped people to spread modern ideas of self government, democracy, civil rights and industrialisation. हमारे किस प्रकार से औद्योगिकरण होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, मॉडर्न आइडियाज को लोगों तक पहुंचाया गया, सेल्फ गवर्नमेंट की विचारधारा, डेमोक्रेसी और सिविल राइट्स की बात की गई, जहां पे आपके अधिकार को सुरक्षित करने की बात की गई।
The press become critic of politics. और इसी प्रेस से पॉलिटिक्स मतलब ब्रिटिश राजनेताओं के हर एक कदम की आलोचना की जाने लगी। कुछ भी गलत करते थे हम पेपर में छाप देते थे। आपको इस प्रेस की पावर मैं आपको बताऊं, इस प्रेस की पावर ये थी कि लॉर्ड लिटन जो थे, लॉर्ड लिटन, ठीक है, ये एक हिसाब से भारत में राक्षस की तरह हो गए, कुख्यात कर दिया इस न्यूज़पेपर ने। रातों रात लोगों को लगा कि ये लिटन नहीं है, ये मानो राक्षस है आज के समय में, ये कलयुगी राक्षस है। कई जगह तो ये खबरें आई, कलयुगी राक्षस की बात हुई। और वहीं पे अगर मैं आपको बताऊं लॉर्ड रिपन, तो आप लोग आगे पढ़ेंगे मुझसे स्पेक्ट्रम सीरीज में, लॉर्ड रिपन को इन्होंने गॉड की तरह माना। इसी न्यूज़पेपर ने लॉर्ड रिपन के बारे में, क्योंकि लॉर्ड रिपन ने आते ही सारी चीजें खत्म कर दी। जो लिटन ने सारी चीजें लगाई थी इंडियंस को दबाने के लिए, इन्होंने खत्म किया, इंडियंस को और ज्यादा लिबरेट किया। इंडियंस ने लॉर्ड रिपन का वेलकम किया। प्रेस में उनको इतना अच्छा बताया गया कि भारत की जनता में लगा कि शायद अच्छे दिन जो आने वाले थे वो आ गए। ठीक है, तो जो अच्छे दिन वाली बात है ना, ये लॉर्ड रिपन के टाइम में इस प्रेस ने फील कराया। तो आप प्रेस की पावर समझ सकते हैं। एक समय वो एक ग्रुप ऑफ पीपल की सोच को कहीं और ले जा सकता है और एक समय कहीं और ले जा सकता है। इसके परफेक्ट एग्जांपल है लॉर्ड लिटन और लॉर्ड रिपन। ठीक है, यस, ठीक है, हाँ। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे, it address the people on several issue affecting the country. ठीक है, इसने क्या किया, लोगों को वो बातें बताई, वो सारे इश्यूज बताए जो देश को नुकसान पहुंचा रहे हैं, मतलब लोगों को अवेयर किया। राजा राम मोहन रॉय ने लिखा संवाद कौमुदी 1821 में बंगाली भाषा में, पर्शियन में लिखा मिरातुल अखबार। ठीक है, जी हाँ, इन दोनों चीजों ने एक प्रोग्रेसिव रोल प्ले किया educating the people on issue of public importance. ठीक है, मतलब पहली बार मिरातुल अखबार और संवाद कौमुदी से पब्लिक की इंपॉर्टेंस जो थी वो पब्लिक को समझाई गई। बोला गया कि हे हनुमान, अब तुम ही में है सबके प्राण। बोला गया कि भैया जैसे नहीं हनुमान जी लंका जा रहे थे तो हनुमान जी अपनी शक्ति भूल गए थे, जामवंत आए, जामवंत ने हनुमान जी को क्या किया, मोटिवेट किया, मतलब सॉरी याद दिलाया कि तुम्हारी वो शक्तियां याद करो। ऐसे ही राजा राम मोहन रॉय ने संवाद कौमुदी मिरातुल अखबार, क्योंकि उस समय मेडिवल टाइम अभी खत्म हुआ था और पर्शियन लैंग्वेज बहुत फेमस थी मिरातुल अखबार। बंगाल के लोगों को जागृत करने के लिए बंगाली में संवाद कौमुदी लिखा गया, लोगों को अवेयर किया गया। लोगों ने बोला अब हमारी शक्ति वापस आ गई, हे हमारे जामवंत, बोलो कहां चलना है। तो वहां यहां पे जामवंत का रोल प्ले किया राजा राम मोहन रॉय ने। That's why Raja Ram Mohan Roy is considered as first, ठीक है, sorry, father of Indian renaissance.
ठीक है, हाँ, भारतीय जो रेनेसेंस है, ठीक है, उसके फादर के रूप में इनको लिया गया। ठीक है, तो ये आपका यहां पे रोल आपको देखने को मिलेगा। तो पब्लिक इंपॉर्टेंस, पब्लिक के लिए। Later on a number of nationalist and vernacular newspapers came to be launch, बाद में बहुत सारे न्यूज़पेपर आए। ठीक है, yes, to build a public opinion, जिसने लोगों की ओपिनियन को बिल्ड किया। दे डिड, ठीक है, human services to fostering the nationalist consciousness. ठीक है, इसने क्या किया, इसने लोगों की, ठीक है, खासकर विमेन सर्विस, क्लियर है, in fostering the nationalist consciousness, खासकर मैं आपको बताऊं, इसने राष्ट्रीय चेतना का विकास किया। मैं यहां पे लिख रहा हूं राष्ट्रीय चेतना। राष्ट्रीय चेतना मतलब नेशनल कॉन्शियसनेस। हम सब अब अपने घर परिवार को छोड़कर इस देश का सोच रहे थे। रीजनल न्यूज़पेपर ने हम लोगों को यूनाइट किया। 1885 में जब कांग्रेस बनी तो मद्रास महाजन सभा मद्रास से, पूना सार्वजनिक सभा, East India Association, Indian Association, Bombay Association, सब इकट्ठा हुए और सबने मिलकर एक नेशनल लेवल पे पार्टी बनाई। बोला अब राज्य नहीं अब राष्ट्र, नेशनल कॉन्शियसनेस डेवलप हुआ। ठीक है, ये प्रेस के कारण हुआ। इसी बीच में आप देखेंगे इनके नाम दिए हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। अमृत बाजार पत्रिका जो आज एबीपी न्यूज है, the Bombay Chronicle, the Tribune, the Indian Mirror, the Hindu. The Hindu आप लोग पढ़ते हैं, ये देख रहे हैं, हाँ, द हिंदू बहुत लंबे समय से लगा हुआ, पढ़ते रहिए। ठीक है, Swadesh, Swadesh Mitran were prominent, these are the newspaper. Okay, connected, yes, आया समझ में यहां तक? बताइए। तो रोल ऑफ प्रेस अगर आप आपसे पूछेगा बता देंगे। मान लीजिए क्वेश्चन पूछ लिया, discuss the role of press, ठीक है, in the rise of Indian nationalism, नहीं लिखेंगे क्या? लिखेंगे। क्या लिखेंगे? पब्लिक ओपिनियन, ठीक है, public importance among the public, criticise the government exploitative policy, promote the government's reform policies, for example Lord Ripon. ठीक है, फिर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, आप उसमें क्या सप्रेशन किया इन लोगों ने, क्या प्रतिबंध लगाए, लेकिन हम लगे रहे, हमने कहा जहां चाह है वहीं तो राह है, और हम आगे बढ़ते गए। ठीक है, यस, तो इससे बहुत सारे पॉइंट आपको यहां पे मिलेंगे जो आपको यहां पे कनेक्ट करने में हेल्प करेंगे। Next, invoking India's glorious past. बेटा ये बहुत ही गजब चीज है, मतलब मान लो आग लगा देने वाली चीज है। ये ऐसी चीज है कि मान लो आपकी आत्मा से टच करेगा, समझ रहे हैं? <laughs> आत्मा मतलब आपकी आत्मा जो है वो एक हिसाब से समझ कर तृप्त हो जाएगी।
मैं समझाता हूं, थोड़ा सा इसको एग्जांपल देता हूं। यहां पे एक शब्द आपको दिखेगा ओरिएंटलिस्ट, ठीक है, like William Jones, Charles Wilkins, Max Muller explore and translated religious, historical and literary text from Sanskrit, Persian, Arabic into English and made them available to all. अंग्रेजों ने किताबें छापी, मतलब छापी नहीं, ट्रांसलेट किया। हमारी किताबें, हमारी धार्मिक किताबें, हमारी विज्ञान पे किताबें, सब लिखा इन्होंने, ट्रांसलेट किया इंग्लिश में। सारे अंग्रेज अधिकारियों को दे दिया, बोला ये तुम्हारा होमवर्क है, पढ़ो और फिर इंडिया में जाओ एडमिनिस्ट्रेशन करने। यही पढ़ के तो करजनवा आएगा अभी, करजनवा जो है ना वो भी आ रहा है, टेंशन मत लो, यही किताब पढ़ के आएगा। लेकिन ये किताब या ग्लोरियस पास्ट का मामला क्या है? मामला बहुत बड़ा नहीं है, बस छोटी सी बात है। इस थ्योरी को हम कहते हैं ओरिएंटलिज्म। शायद आपने सुना होगा कि हमारे यहाँ पे ओरिएंटलिज्म या फिर ओरिएंटलिस्ट है ये। आखिर ये कौन सी थ्योरी थी? इसे हिंदी में कहते हैं प्राच्यवाद। हिंदी वाले हैं वरना मैं हिंदी ऐसी बोलते जा रहा हूं, ठीक है, प्राच्यवाद। हाँ, 33 कोटि को 33 करोड़ बना दिया इन्हीं लोगों ने ट्रांसलेशन में, इनको तो बहुत मार मारना चाहिए। <laughs> खैर खैर मैं आपको बताता हूं। 1757 पलासी का युद्ध, 1764 बक्सर का युद्ध। बक्सर के युद्ध में मुगल बादशाह हराए गए, शाह आलम शुजाउद्दौला हराए गए, अवध के नवाब मीर कासिम को मार डाला गया जो बंगाल का नवाब था। ब्रिटिश का उत्तर भारत में हाहाकार मचा हुआ क्योंकि दक्षिण वो पहले ही जीत चुकी थी। ब्रिटिश को कॉन्फिडेंस आ गया कि अब हम यहां पे रूल करेंगे। ब्रिटिश को लगा कि अब पलासी बक्सर के युद्ध के बाद में हम यहां रूल करेंगे और ये हमारा पूरा साम्राज्य होगा, जैसे हमने अफ्रीका में किया वैसे यहां करेंगे। कुछ अंग्रेज ओवर इंथुजियास्टिक, ओवर इंथुजियास्टिक मतलब अति उत्साही होके पहुंचे। रॉबर्ट क्लाइव ने बोला केम छो, तो बोले मजा मा मजा मा, अब तो हम रूल करेंगे। रॉबर्ट क्लाइव ने बुलाया एक को, बोला आप मेरे पास आओ, एक झापड़ दिया, बोला यू ब्लडी नॉनसेंस, बदतमीज, तुम देख रहे हो तुम किसकी बात कर रहे हो, हमने राजाओं को हराया है, ये भारत है, इनकी किताबें पढ़ो। ये जनता जब जब विद्रोह पे उठी है वो बड़े बड़े लोगों को उखाड़ कर फेंक दिया है, बड़े बड़े साम्राज्य खत्म हो गए हैं। इस जनता के ऊपर हम प्रत्यक्ष रूप से कुछ नहीं कर सकते, हमें अप्रत्यक्ष होना पड़ेगा। पहले हमें इनका कॉन्फिडेंस जीतना पड़ेगा। आप इमेजिन नहीं करोगे, ये इंडिया आते थे अपने बाल सफेद करा के आते थे ताकि रिस्पेक्ट मिलेगी, क्योंकि इंडियन किताबों को जब इन्होंने पढ़ा तो हमारे यहां देखा बड़ों को सम्मान दो। तो ये होते थे, इनकी उम्र तीस साल, बाल कलर करके आके आते थे और कहते थे my age is sixty years, hello Mohandas Karamchand Gandhi, क्या तुम हमारी रिस्पेक्ट नहीं करोगे? गांधी जी अरे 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 ताऊ जी आप, I am available for you ताऊ जी, आप बोलो तो कुछ, अरे आप प्लीज यहां बैठो। ये बाल सफेद करा के आते थे। कहानी को थोड़ा रोमांच दिया जा रहा ताकि आप कनेक्ट कर पाए, लेकिन मेन चीज अब मैं आपको बता रहा हूं। इन्होंने भारतीय किताब पढ़ के इंडियन से क्या कहा? कहा अरे यार तुम्हारा पास्ट कितना ग्लोरीफाइड है। फॉर एग्जाम्पल गांव का कोई आदमी हो, आप उससे बोलो अरे यार हमारे पापा तो आपके दादाजी के बारे में खूब बताते थे, आपके दादाजी तो मतलब एक बंदूक से गोली मारते थे, चार शेर खत्म हो जाते थे, एक को गोली लगती थी, तीन तो दादाजी को देख के खत्म हो जाते थे, कितने महान थे तुम्हारे दादाजी। वो गांव का आदमी थोड़ी देर में, हाँ, ऐसी बात है क्या, हमारे दादाजी बहुत खतरनाक थे, ऑटोमेटिक अपना एक अलग एनर्जी आ जाएगी। सत्रह सौ पैंसठ ब्रिटिश के पास में इतनी आर्मी नहीं थी कि भारत का विद्रोह या भारतीय जनता का विद्रोह दबा सके। जब जनता ने बोला कि हमारे नवाब को क्यों मारा, तो इन्होंने क्या बोला, अरे यार वो बात तो बाद में करेंगे, पहले सुनो तो, तुम्हारा पास्ट बहुत ग्लोरीफाइड है यार, तुम्हारे यहां बताओ आर्यभट्ट थे, वराहमिहिर थे, अरे यार तुम लोगों ने तो विज्ञान में बहुत कुछ किया है, कितना ग्लोरीफाइड पास्ट है। हम <laughs> हाँ सही कह रहे हो, अरे आओ आओ, अरे अरे नवाब गए जाने दो, आओ आओ हम बैठते हैं। इन्होंने इंडियंस में कॉन्फिडेंस बिल्डअप करने के लिए हमें लॉलीपॉप दिया। <laughs> उस लॉलीपॉप का नाम था ओरिएंटलिज्म, मतलब प्राच्यवाद। बोला कि ये लो, ठीक है जी हाँ, और तुम्हारा पास्ट बहुत ग्लोरीफाइड है। अच्छा फिर क्या हुआ, ये बात मैं कर रहा हूं 1765 की। जैसे ये पावरफुल हो गए, industrial revolution on peak 1820 in England, Maratha power खत्म, मैसूर खत्म, सारे राज्य खत्म, सब जगह ब्रिटिश सब्सिडारी अलायंस वेलेजली की पॉलिसी, सब जगह ब्रिटिश की फोर्स। तो अब 1820 में ये क्या कहते, वही गांव का आदमी आया, बोला और बताओ हमें भूल गए क्या, तो बोले कौन तुम? बोले भूल गए हमारे दादाजी जो एक गोली से चार शेर मारते थे, अंग्रेजों ने पकड़ा चार झापड़ मारे। बोले हम तुम्हारी देखो तुमको अब तक बर्दाश्त कर रहे थे क्योंकि हमारी पावर नहीं थी, अब हम चेंज हो गए, तुम्हारा पास्ट ग्लोरीफाइड था, तुम्हारे दादा दादाजी ने शेर मारे होंगे लेकिन तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम कीड़े की तरह मरोगे, तुमको अगर डेवलपमेंट चाहिए तो हमें फॉलो करो। इसे कहते हैं यूटिलिटेरियन थ्योरी। तो ब्रिटिश ने ओरिएंटलिज्म से अपने आप को 1820 के बाद यूटिलिटेरियन में कन्वर्ट कर दिया। जो ब्रिटिश पहले कहते थे वाह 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 क्या पास्ट है तुम्हारा, वही ब्रिटिश अब कहते हैं तुम अच्छे तो हो, रेल रेल के डिब्बे हो, you need some kind of engine जो छुक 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 चलेगा तो तुम डिब्बे पीछे चलोगे। तुम्हारा विकास तभी संभव है जब तुम्हें कोई इंजन चाहिए। तो हम लोगों ने पूछा कहां है इंजन, कहां है इंजन? बोला अरे सामने खड़े हैं, पहचान नहीं पा रहे हो, हम हैं तुम्हारे इंजन। देख रहे हो बेटा, जो 1765 में कहा करते थे तुम नहीं तो कोई नहीं, वो आज 1820 में कहते हैं सब सही बस तुम नहीं। जज्बात बदल गए, सब कुछ खत्म। ये सारी चीजें डेवलप हुई, देख रहे हैं आप? यस। तो अभी आपको समझ में आया? अरे यार इतना करना पड़ता है यार आपके लिए, क्योंकि आप रट जाओ, भूलोगे नहीं कभी। बैठ जाओ तुम पेपर में, भूल जाओ तो बताना, उस दिन पढ़ाना छोड़ दूंगा, वो समझ में आएगा और वो जो कनेक्ट करोगे, ठीक है, जो गजब मजा आएगा कि पूछो मत, ठीक है। यस, देखो देखो ओरिएंटलिस्ट किताबें ट्रांसलेट की, सब कुछ कहा। अब देखो अरबिंदो घोष ने क्या लिखा, द मिशन ऑफ, यहां पे एक पॉइंट लिख लो ताकि आप लोग कनेक्ट कर पाओ, ठीक है। हाँ, ओरिएंटलिज्म टू, ओरिएंटलिज्म टू, ठीक है, यूटिलिटेरियन, ठीक है, मैं यहां पे लिख रहा हूं, एक सेकेंड, यहां ऊपर लिख देता हूं, यूटिलिटेरियन, उपयोगितावाद, ठीक, यस, ओके।
हाँ हाँ चलिए, तो ये अभी समझ में आपको जी। अभी देखो अरबिंदो घोष क्या कहते हैं, अरबिंदो घोष वुड राइट, देखो फिर अब रुको, सॉरी मैं कनेक्ट करता चलो, मैं दिमाग चलता है कि आप कनेक्ट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, वो कनेक्शन डेवलप होना चाहिए, ठीक है। देखो क्या कहता है, मेरा दिमाग कहता है कि मैं आपको पहले एक बार फिर से बता दूं, ओरिएंटलिज्म में क्या था, इंडिया का ग्लोरीफाइड पास्ट, इन्होंने हमारी बड़ाई की। और यूटिलिटेरियनिज्म में क्या कर दिया, बोला तुम्हारी कोई उपयोगिता नहीं है, ब्रिटिश है तो तुम उपयोगी हो, ठीक है, तुम हमें फॉलो करो, ठीक है, तुम हमें फॉलो करो, तुम्हारा विकास नहीं है, you are good but like the bogie होती है ना, compartment of train, bogies of train, train के डिब्बे, ठीक है, हाँ, तो you are like the compartment of train, ठीक है, यू नीड इंजन जो तुमको चलाएगा, इंजन कौन बनेगा, ब्रिटिश। यस बिल्कुल, ओके हाँ। नेक्स्ट आप देखेंगे यहां पे Aurobindo Ghosh would write, the mission of nationalism in our view is to recover India's thought, India's character, India's perception, India's energy, India's greatness, and to solve the problem that perplex the world in an Indian spirit and from the Indian standpoint. मतलब क्या मैंने कल के लेक्चर में तुमको संक्रांति पढ़ाया था? क्या मैंने कल के लेक्चर में आप सभी को मैंने संक्रांति पढ़ाया था? हमने क्रांति बस एक बार की अठारह सौ सत्तावन में, उसके बाद तो हमने संक्रांति की। दो शब्द है, क्रांति, संक्रांति। अभी आ रही है जनवरी में मकर संक्रांति, सूर्य उत्तरायण होगा। मतलब हमने कुछ दूसरों से ब्रिटिश से छीन के नहीं पाना चाहा। हमारे यहां पे देखिए अरबिंदो घोष पहले ही कहते हैं, मैं आपको बताता हूं, ठीक है, एक बहुत अच्छा इंसिडेंट समझिएगा। गांधी जी खड़े थे, ब्रिटिश आया, कहा Mohan Chand Karamchand Gandhi, how are you? How you feel when you were in South Africa? Huh? Did you remember what happened in Pretoria? Gandhi ji, yes yes I remembered. कि भैया मेरे पास टिकट भी था तब भी तुमने हमको निकाल दिया था। You remember Gandhi? बोले हाँ। गांधी जी बोला हाँ। अंग्रेज ने बोला हमने तुमको गुलाम बनाया, अब हम तुमको कच्चा चबा जाएंगे। गांधी जी क्या कहते हैं, ओ भाई ठीक है, कच्चा चबाने की बात नहीं है, तो तुम्हारी फीलिंग के लिए है। मतलब बोला कि हमने तुम्हें कॉलोनी बनाई, तुम ऐसे लोगों जो गुलाम बनने के लायक हो। गांधी जी कहते हैं हम तुम्हारे गुलाम नहीं हैं, हम तो अपने गुलाम हैं।
हम तुम्हारे गुलाम नहीं है, हम तो अपने गुलाम हैं। एक दिन हमने अपने को बदल लिया, तुम क्या हो, तुम्हें तो हमें पलक झपकते भगा दूंगा। सच था। अगर हमारे लोगों के अंदर डर नहीं होता तो हम ब्रिटिश के कभी गुलाम बनते नहीं। हम पहले गुलाम थे अपने डर के, और इस डर की वजह से हम ब्रिटिश का विरोध नहीं कर पा रहे थे। हम गुलाम थे अपने जातिवाद के, जिससे हम आपस में बटे हुए थे। हम गुलाम थे अपने धर्म के, कम्युनलिज्म के, जहां पे हम एक हिंदू मुस्लिम भाई भाई जहां होना चाहिए वहां हम लड़ रहे थे। हम गुलाम थे अपनी सोच के, हम गुलाम थे अपने पिछड़ेपन के। गांधी ने बोला एक दिन ये खत्म हो गया ना, तुम क्या हो, तुमको तो कर देंगे। ब्रिटिश हाथ पैर कांप गया, बोला अरे भाई ये कौन सी बात कर रहा है, इससे पंगा मत लो, ये डेंजरस आदमी है, यही है वो KGF. <laughs> Gandhi like that, you know, yes वाली एंट्री। अच्छा, अब गांधी के ये थॉट क्या सडन डेवलप होते? नहीं। अरबिंदो घोष क्या कहते हैं? अरबिंदो घोष कहते हैं कि जो मिशन ऑफ नेशनलिज्म है, मेरे व्यू में रिकवर इंडिया थॉट, हम इंडिया के थॉट को रिकवर कर रहे हैं। What is India for us, हम वो रिकवर कर रहे हैं। वो जम्बू द्वीप हम वो रिकवर कर रहे हैं। इंडिया कैरेक्टर, हम भारत के उस कैरेक्टर को, उस चरित्र को निखारना चाहते हैं। हम इंडिया के परसेप्शंस को बदलना चाहते हैं। ओवरऑल हम खुद में विकास करना चाहते हैं। एक बार अगर हम सुधर गए तो तुम क्या हो, तुम मामला खत्म। Aurobindo Ghosh, this is called Sankranti. ये शब्द आपने सुना था पहले कभी? सुना था आपने ये शब्द कभी, संक्रांति? बताएं। जी हां बच्चों, ये शब्द यहां पे डेवलप हुआ और यहां पे खास प्रकार का जो शब्द आया संक्रांति, वो देखकर हमें पता चलता है कि किस प्रकार से, किस प्रकार से हमारे यहाँ पे ब्रिटिश के टाइम में हमने ब्रिटिश से न लड़के हमने क्या किया 1947 तक, कहीं ऐसा इंसिडेंट दिखा दो हमने ब्रिटिश से कुछ छीना हो। हमने अपने में बदलाव किया। गांधी जी आए, बोले get together, women should participate, धरना करो, बिना चप्पलों के चलो, रघुपति राघव राजा राम बोलो। कहीं पे भी कुछ ऐसा हुआ कि हमने बोला नहीं ब्रिटिश को पकड़ लो, खोपचे में ले जाओ, चार हाथ धरो? नहीं ना। हाँ, क्योंकि हम संक्रांति की बात करते थे, यह हमारे थॉट में बहुत पहले से था। अरबिंदो घोष ने यह बात बहुत पहले बोल दी थी। इसी को हम कहते हैं इन्वोकिंग इंडियाज ग्लोरियस पास्ट। एक तरफ ओरिएंटलिस्ट ने किया और एक तरफ हमारे यहां खुद हमारे लोगों ने किया, और खासकर एक्सट्रीमिस्ट। क्लियर?
बताएं, क्लियर जी? देख रहे हो, इसे हिस्ट्री कहते हैं। बाहर ठंड है, पसीना बह रहा है, एसी भी चल रहा था, मैंने कहा इसको कम करो, ठीक है, आग लगा दो भाई सब, मजा आना चाहिए, और क्या है, ठीक है। रट लो, दोबारा किताब भी नहीं पढ़ने का मन करेगा, बिलीव मी। तुमको ये पढ़ा दे रहा हूं, तुमको किताब दे देता हूं। क्लास ट्वेल्थ के एनसीईआरटी डाउनलोड करो तमिल बोर्ड की, या कुछ भी डाउनलोड करो, ये टॉपिक तुमको पढ़ने का मन नहीं करेगा, तुम किताब में पढ़ोगे, बार बार मैं तुम्हारे दिमाग में आऊंगा कि अरे भाई ये तो सारा कनेक्शन स्टैब्लिश है, ये पढ़ के क्या करूंगा। चार लाइन पढ़ोगे, पांचवी लाइन अपने आप दिमाग में आ जाएगी, अब ये होने वाला है। बस मैं ये कोशिश कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा हूं। पेपर निकाल लो आप बस, ठीक है। हाँ चलिए अब देखेंगे बर्थ ऑफ इंडियन एसोसिएशन। जब सारी चीजें हो गई तो हमारे यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन डेवलप हुए। एक है मद्रास नेटिव एसोसिएशन, मद्रास महाजन सभा। अब आपको लगेगा सर बाकी ऑर्गेनाइजेशन, तो ये तमिल बोर्ड की एनसीईआरटी है, फिर भी मैं बाकी के बारे में बताऊंगा। और मैंने बताया भी अभी, Indian association, East India association, Madras Mahajan Sabha, Poona Sarvajanik Sabha, ठीक है जी हाँ, क्लियर। तो आप टेंशन मत लो, वो तो मैं डेवलप करूंगा। session को लाइक करते चलो, बाकी तो मैं देख लूंगा। यस देखो, मद्रास नेटिव एसोसिएशन 26 फरवरी 1852, ये जो एसोसिएशन था, ठीक है, ये बिजनेस क्लास का एसोसिएशन था मद्रास प्रेसिडेंसी का। ये करते क्या थे, ये कंपनी से जो उनकी शिकायतें थी उनके निवारण के लिए इन्होंने एक एसोसिएशन बनाया था, ठीक है, जो रेवेन्यू, एजुकेशन और जुडिशियल तीन मामलों में सुधार चाहता था। अपने ग्रीवांसेस जो थे, शिकायतें जो थी, उनका निवारण चाहता था। इसलिए ठीक है, गजला लक्ष्मी नरसू ने इंस्पायर होते हुए, मतलब इन्हीं के इनसे इंस्पायर होके एमएनए को फाउंड किया गया। और ये भी खुद प्रोमिनेंट बिजनेसमैन थे उस समय मद्रास शहर के। लेकिन ये जो ऑर्गेनाइजेशन बना धीरे धीरे जब बिजनेसमैन जो इसके थे और खासकर खासकर जिनसे इंस्पायर्ड हुए थे, इनकी मृत्यु के बाद फिर से ऑर्गेनाइजेशन एक वैक्यूम क्रिएट हो गया। वैक्यूम मतलब खालीपन। फिर एक एसोसिएशन बना मद्रास महाजन सभा, ये मई 1884 में बना। Madras Mahajan Sabha, the inaugural meeting held on 16th May 1884. The prominent participants were G. Subramaniam, Veera Raghavachari, Anand Charlu, ठीक है, रंगया बालाजी राव, ठीक है, और सलेम रामास्वामी। ये इतने लोग थे जिन लोगों ने मिलके मद्रास महाजन सभा को स्टैब्लिश किया। नाम ही आपको पता चल रहा होगा, महाजनों की सभा थी। और ये जो था इसी के बाद में इसका आउटकम था, इसी ऑर्गेनाइजेशन से इंस्पायर होके बना था। और इन्होंने भी ब्रिटिश के खिलाफ में अपना एक मोर्चा खोल दिया मद्रास में, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन, Indian association, ETC, ठीक है, पूना सार्वजनिक सभा, ये सब आप पढ़ोगे, ठीक है। आगे स्पेक्ट्रम की क्लास में भी मेरी पढ़ोगे, 22 से 23 से स्टार्ट हो रही है, ठीक है, उसमें देखना आप। तो अभी आपको समझ में आ गया। तो ये सभी ऑर्गेनाइजेशन क्या हुए, मिल गए और एक इंडियन नेशनल कांग्रेस जो था 28 दिसंबर 1885 को बना। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस जो पार्टी बनी उसमें क्या था, एनसीईआरटी कहता है इन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशनल, इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल कॉन्ट्रीब्यूशंस किए। मतलब जब ये ऑर्गेनाइजेशन पहले बना, ठीक है, क्लियर है, हाँ, जब ये बना तो जानते क्या हुआ, देखिए देखिए कैसे ये डेवलप हुआ, इसको थोड़ा कनेक्ट करते हैं। Constitutional opportunity for participation in the government, government में, ठीक है, हाँ, इन्होंने एक opportunity for the participation in the government, सरकार में घुसकर और सरकार के बीच में जाकर सुधार की काम करने की कोशिश की, जिसे हम कहते हैं constitutional contribution. Economic, the Congress also advocated the imposition of heavy tax on the imported goods. जो विदेश से, ब्रिटेन से गुड्स आ रहा है जिसपे कोई ड्यूटी नहीं है, उस पे ड्यूटी लगाओ ताकि हम क्या कर सकें, ताकि हम अपने स्वदेशी गुड्स को बचा सकें। डोमेस्टिक मार्केट को, टू सेव डोमेस्टिक मार्केट, हम डोमेस्टिक मार्केट को बचा सकें। Administrative contribution, Indianization of this services through simultaneous Indian civil services examination. Indian civil services examination India में हो, उसकी उसकी जो शर्तें हैं कठोर, उसको कम किया जाए ताकि इंडियंस भी उसमें पार्टिसिपेट कर सके। ये था एडमिनिस्ट्रेटिव। क्लियर है? हाँ। जुडिशियल, जुडिशियल में demanded the complete separation of executive and the judiciary. ठीक है, मतलब जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को कंप्लीट सेपरेट कर दो, तभी तो जुडिशरी फ्री हो पाएगी और तभी हमारी शिका-, शिकायतें जो है उनका निवारण होगा। These are the demands of the and contribution of the Indian National Congress at initial level. ठीक है जी हाँ, ये क्या, ये चार पॉइंट है। क्या अब आपको समझ में आया? अगर आपसे कोई अब इतना पूछ ले कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के इनिशियल कंट्रीब्यूशंस क्या हैं, ये चार हेडिंग बना के लिख दोगे, एक दो एग्जांपल लिख देना। अभी आगे बताऊंगा और जब कांग्रेस के बारे में डिस्कस करूंगा स्पेक्ट्रम में, we will discuss a lot, don't worry. ये तो एनसीईआरटी का फाउंडेशन कोर्स है, it will develop your conceptual knowledge. जब आपको बेसिक मालूम होगा अब ये होगा, ये होगा, ये होगा, उसके बाद आपको लगेगा कि अच्छा तो अब ये होगा। अब कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल का होना चाहिए, आत्मविश्वास तुम्हारा, तुम्हारा सिलेक्शन है, बस इतना जान लो। जितना कॉन्फिडेंस डेवलप होगा उतनी जल्दी आपका सिलेक्शन होगा। ठीक, यस, नेक्स्ट देखेंगे टू आइडियोलॉजी। देखो अगला क्या है, कंट्रीब्यूशन ऑफ अर्ली नेशनलिस्ट। दो आइडियोलॉजी डेवलप हुई, एक मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट। अब ये मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट क्या थे, तो इसमें एक डाउट पूछा था एक दिन मेरे स्टूडेंट ने कि सर मॉडरेट ने, भावना ने शायद पूछा था ये डाउट, मुझे याद नहीं आ रहा है, मॉडरेट ने क्या सेल्फ गवर्नमेंट की मांग की थी कि एक्सट्रीमिस्ट ने? तो बेसिकली एक्सट्रीमिस्ट ने की थी। मॉडरेट ने उन सभी चीजों की सुधार की बात की थी जिससे in future we can achieve self government. तो ये मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट हैं कौन, इसमें बहुत सारे थॉट आते हैं, बहुत सारे चेंजेस आते हैं। पहले मैं आपको एक लाइन देकर इसको समझाता हूं एक स्टेटमेंट में। If you want to change, if you want to change या if you want the change with the interference of the British, you are moderate. ठीक है, yes. And if you want to change without interference of the British, you are extremist, you are an extremist. अगर मैं बदलाव चाहता हूं लेकिन ब्रिटिश के द्वारा, ब्रिटिश से कह के, ब्रिटिश को बोल के, तो मैं मॉडरेट हूं। और अगर मैं बदलाव चाहता हूं ब्रिटिश को हटाकर अपने दम पे, मैं एक्सट्रीमिस्ट हूं। गांधी जी आए, गांधी जी से लोगों ने पूछा, विदेशी पत्रकार आए, गांधी जी से पूछा कौन है ये मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट? गांधी जी ने बोला ये दिन अभी जो है, मान लो ये लाइट जल रही है, बंद बुझ मतलब बुझ जाए तो क्या होगा? बोले अंधेरा होगा। बोला बस यही थे। जिस प्रकार से अंधेरे उजाले में संबंध है वैसे ही मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट हैं। Both are the sides of a coin. एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अगर मॉडरेट है तो एक्सट्रीमिस्ट है। मान लो कभी इस संसार में सूरज डूबा ही ना होता तो क्या किसी को मालूम होता अंधकार क्या है? इसीलिए कुछ लोगों की कोशिश थी जो रंग नहीं लाई, तो लोग कुछ अपने कोशिशों को बदलते हैं, तो जो बदली हुई चीज थी वो कहलाती है एक्सट्रीमिस्ट, और जो लोग शुरुआत में शुरुआत किए थे वो मॉडरेट कहलाते हैं। कहने का मतलब मॉडरेट लोगों के बीच में जाते थे, लोगों से पूछते थे आपकी क्या प्रॉब्लम है, राइट डाउन करते थे। फिर पूछते थे what is your problem, write down करते थे। चाची तुम्हारा भी कोई प्रॉब्लम है, दादी तुम्हारा भी प्रॉब्लम है, ओ चचा कहां हो, तुम्हारी भी प्रॉब्लम है, सब चिट्ठी में लिखते थे। चिट्ठी ब्रिटेन भेजते थे, ब्रिटेन से कोई जवाब नहीं आता था। आप सोचो कि ब्रिटेन क्यों भेजते थे? क्योंकि मॉडरेट का मानना था कि जो यहां ब्रिटिश है वो बुरे हैं, वहां जो बैठे हुए हैं वो अच्छे वाले अंकल हैं, वो अच्छे वाले अंकल हैं, वो हमारी बात मानेंगे, अंकल अच्छे हैं। बेचारों को मालूम नहीं था ठीक है <laughs> कि भाई साहब कि ये एक ही है सब, क्लियर है? हाँ, ये एक ही है सब, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। बट इनकी भावना थी कि वो अच्छे हैं। अब जब लेटर लिखा गया, जवाब नहीं आया, फिर ये लोगों के बीच में जाते, चचा तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है? चचा एक दिन आए, बोले क्या बात करते हो मियां, तुम हमारी केवल प्रॉब्लम पे प्रॉब्लम लिखते हो, लेकिन सॉल्यूशन तो कुछ मिलता नहीं है। अमे मियां, अब मैं तुमको अपनी प्रॉब्लम बताऊं, सॉल्यूशन मिलेगा नहीं, ऐसा तो मैं एक दिन चला जाऊंगा मियां। मॉडरेट्स बहुत निराश हुए, बोले अब लोगों में हमारा विश्वास जा रहा है, लोगों को लग रहा है हम कुछ नहीं कर सकते। सभी मॉडरेट ने रात को प्लान बनाया कि कल सुबह सुबह सूर्य की पहली किरण के साथ हम सब चलेंगे लंदन। बोले चलो ठीक है। ये लंदन गए, लंदन गए ये भर के सब जहाज पे। जब ये लंदन पहुंचे, बाहर खड़े हैं, एसओएसआई आया, बोले एसओएसआई बाहर से देखता है, कहता है ये लोग कौन है, ये यहां क्या कर रहे हैं? तो बोले सर आप, सर आपसे मिलने आए हैं। ओके ओके, भेजो इनको ऑफिस में। ये लोग गए। एसओएसआई ने बोला क्या करने आए यहां पे तुम? फिर उन्होंने बोला तुम हमारे चिट्ठी का जवाब क्यों नहीं देते हो? एसओएसआई ने बोला नहीं देंगे, क्या करोगे? इन्होंने बोला हम फिर लिखेंगे। <laughs> दे आर मॉडरेट, कुछ नहीं करेंगे, लिखेंगे। इनका एक ही मेथड है, triple P, prayer, petition, propaganda. SOSI कहता है नहीं दूंगा जवाब, क्या करोगे? इन्होंने बोला हम फिर लिखेंगे, क्योंकि ये और कुछ नहीं करेंगे, because they are moderates. Clear? जी हां, they are moderates. Triple P, पेट प्रेयर करेंगे, बोलेंगे प्रभु हमारा सुधार कर दो। पेटिशन करेंगे, लेटर लिखेंगे, सर पढ़ लेना कुछ दिक्कतें हैं। प्रोपेगेंडा, लोगों में खबर फैलाएंगे, ब्रिटिश ये गलत कर रहा है, ब्रिटिश वो गलत कर रहा है, लेकिन लड़ेंगे नहीं। अच्छा, 1895 के बाद में धीरे धीरे 1900 तक एक गाना बजा, वंदे मातरम। भारत माता की फोटो बेड़ियों में जकड़कर दिखाई जाने लगी। मॉडरेट कुछ कर पा नहीं रहे थे। धीरे धीरे यूथ जो था वो बेरोजगार होता जा रहा था। न्यूज़पेपर में खबरें दिन पे दिन आती कि यहां अकाल पड़ने से लाखों लोग मारे गए, अकाल पड़ने से लाखों लोग मारे गए।
यूथ ने बोला बदला लेंगे। चार यूथ चाय पी रहे थे, बोले ठंडी बहुत है चाय पीने दो। अचानक से अंग्रेज दिखा, बोला ओ भाई साहब कोहरा बहुत है। कोहरा समझे, फॉग, धुंध। बोला कोहरा बहुत है। अच्छा इसको बताएं क्या, सुबह सुबह गाना बज जाता था, वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे वंदे मातरम वंदे मातरम, अलग फीलिंग। भारत मां की पोस्टर बनाई गई, बेड़ियों में जकड़ी हुई, यहां लगती थी चोट, यहां पे, मतलब बदला तो लेके रहेंगे। सुबह सुबह अंग्रेज दिखे, बोला खोपचे में ले गए, चार झापड़, मामला खत्म। ठीक है, चार झापड़ मामला खत्म। अंग्रेज बोले अत्याचार बहुत बढ़ गया, बोले कुछ तो करना पड़ेगा। This is called rise of nationalism. इसी राष्ट्रवाद को खत्म करने के लिए कर्जन ने बंगाल को दो टुकड़े में कर दिया। वो टुकड़ा आज भी एक ना हो पाया। आज हमारे देश में एक तरफ पश्चिम बंगाल है तो एक तरफ बांग्लादेश है। आज उस दिन को हम अभी तक भोगते हैं। टेररिज्म बढ़ रहा है, ब्लैक मनी क्रिएट हो रहा है, इंसर्जेंसीज वगैरह सारी प्रॉब्लम, इन्फिल्ट्रेशन बढ़ रहा है, इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है। यही नेशनलिज्म थे, पकड़ो लाओ सेवा कर देते हैं। इन लोगों ने बंगाल का पार्टीशन किया तो लोगों ने बोला आप तो और सेवा करते हैं, ये भाग्य दिल्ली। आखिर ऐसा क्या हुआ कि तुम 1911 में दिल्ली चले गए? बिकॉज इनको मालूम था अगर हम रहेंगे तो अब ये तो बहुत है भी बहुत खतरनाक हो गई है, तो ये तो सेवा कर देंगे हमारी। सेवा होने लगी थी, गोलियां चलने लगी थी, बम दगने लगे थे, लोगों की हत्याएं शुरू हो गई थी। आगे चल के इसी में एक्सट्रीमिज्म, एक्सट्रीमिज्म के बाद में इसी में एक और आएगा रेवोल्यूशनरी। तो ये तीन आइडियोलॉजी डेवलप होते हमारे यहां पे दिखेंगे। समझ में आया आपको? जी हाँ। दादा भाई नौरोजी, ठीक है, Dada Bhai Naoroji, clear? Yes, Dada Bhai Naoroji founded and edited two journals called Voice of India and Rast Goftar. Rast Goftar जो है, ठीक है, तो रास्त रास्त गोफ्तार और voice of India Dada Bhai Naoroji. Surendranath Banerjee ने एडिट किया न्यूज़पेपर बंगाली, बंगाली नाम से जाना गया। बाल गंगाधर तिलक ने केसरी और महाराष्ट्र, ठीक है, ये दो न्यूज़पेपर लिखे जो मराठी में थे। 27 जुलाई अठारह सौ सत्तानबे को तिलक को section 124 A Indian penal code sedition के कारण उनको जेल भेजा गया।
अठारह सौ सत्तानबे में, और इस प्रकार से ब्रिटिश ने एक एक करके आप लोगों का रिप्रेशन शुरू किया। क्यों? क्योंकि एक कहानी मैं आपको बताता हूं, नेशनलिज्म एंड कम्युनलिज्म, ठीक है, हाँ, they are sorry are twin sisters, ठीक है, ये दो जुड़वा बहनें हैं जो एक साथ भारत में बढ़ी। क्यों? एक तरफ हम नेशनलिज्म से एक होते, ब्रिटिश हमें दूसरी तरफ तोड़ने लगता। हमने बंगाल में लोगों को एक किया, ब्रिटिश ने 1905 में बंगाल के दो पार्ट कर दिए। हमने फिर लोगों से बोला भाई तुम टेंशन मत लेना, एक साल में बंगाल को एक कर देंगे। ब्रिटिश ने मुस्लिम लीग बना दिया। हमने बोला हम फिर एक होंगे, ब्रिटिश ने 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म ला दिया। हमने 1916 में फिर एक हो गए, Muslim League, Indian National Congress एक साथ आ गई। ब्रिटिश ने कम्युनिस्ट पार्टी को सपोर्ट कर दिया, डिप्रेस क्लास पार्टी आ गई। जितना तोड़ना है भारत को तोड़ते जाओ। हम फिर एक हुए तो ब्रिटिश ने फिर सपोर्ट किया, और इस प्रकार से आगे चलते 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 भारत में यही भारत जो अखंड भारत था, एक पाकिस्तान बन गया और एक हिंदुस्तान बन गया। <laughs> चलो क्लियर। हाँ, बंगाल पार्टीशन 1905, 1903 में बंगाल पार्टीशन डिक्लेयर हुआ था, 1905 में हुआ, 1907 में सूरत स्प्लिट हुआ था जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट अलग हो गए थे, और कांग्रेस ने सूरत स्प्लिट के बाद 1908 में मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट को अपनी पार्टी से बैन कर दिया था, जिसको बाद में एकजुट किया एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक की हेल्प के द्वारा। तब तिलक की उम्र हो गई थी 60 साल। ठीक है, टेंशन मत लो, सब कनेक्ट कराएंगे। ठीक है, हाँ, गांधी मॉडरेट थे या एक्सट्रीमिस्ट? गांधी मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट से अलग थे। गांधी संत थे जो राजनेता के रूप में काम कर रहा था। गांधी को आप इजी नहीं समझ सकते। मैंने पढ़ाया गांधीजम पे मेरा लेक्चर देखिए, आप सर्च करिए गांधीजम बाय deepak kumar singh, क्या गजब पढ़ाया आपको गांधीजम। आपको ऐसा गांधीजम का लेक्चर कहीं नहीं मिलेगा। प्रेजेंट कंट्रीब्यूशन भी दिए मैंने आपको उसमें, फ्री में नहीं मिलेगा, मिलेगा बहुत लोग अच्छे अच्छे पढ़ाने वाले, फ्री में नहीं कोई पढ़ाता। ठीक है, हाँ चलिए, तो ये अभी आपको समझ में आया। मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट आए, फिर एक्सट्रीमिज्म फैला, ब्रिटिश ने रिप्रेस करना शुरू किया, उसी में आपका सुरेंद्रनाथ बनर्जी की बुक्स, ये सब प्रीलिम्स के लिए फैक्ट, ये आपको समझ में आ गए होंगे। ये देखिए, ये कांग्रेस का बहुत अच्छा मैप है, अभी ले लीजिएगा। कांग्रेस के किस साल session नहीं हुए थे? 1930, 1935, 1941, 1945, इसमें कांग्रेस के एक भी session नहीं हुए।
कांग्रेस के कौन से सेशन कहां पे हुए थे, कितना अच्छा दिया हुआ है, और कौन सा स्पेशल सेशन था वो भी दिया हुआ है। जैसे आपने देखा होगा कलकत्ता स्पेशल सेशन 1920, बल्कि जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पारित हुआ वो आपके ये नागपुर वाला 1920, देखिए नागपुर लिखा हुआ है, और स्पेशल सेशन भी था उसमें। तो इतना अच्छा मैप मुझे मिला इस एनसीईआरटी में, ये आपको मैं दूंगा, अपने पास रखिएगा, बहुत सारी चीजें इसमें हैं। क्लियर? हाँ चलिए, क्लियर, आगे बढ़ते हैं। Naoroji and his drain theory, ठीक है। एक्चुअल में क्या हो बेटा, मैं आपको बताऊं, ये ये स्टार्ट करने से पहले 1885 में कांग्रेस बन गई, लेकिन कांग्रेस सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाई अपनी इनिशियल ईयर में? बिकॉज कांग्रेस में कोई ऐसा लीडर नहीं था जो नेशन लेवल पे यूनिटी ला पाए, और वो लीडर इनको मिलेगा 1915 में। तो moderate extremist revolutionary they fill the vacuum, कि कांग्रेस जो 1885 में बनी है उसको उससे लीडर, उसके लीडर से मिलाना है 1915 में, और इसके बीच के गैप को फिल करो, वैक्यूम को फिल करो, कनेक्ट कर दो। Moderate extremist revolutionary. Gandhi ji आए, सारी आइडियोलॉजी एक हो गई गांधी जी के पीछे। गांधी जी ने बोला नॉन कोऑपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस आपका फिर आगे चल के आया क्विट इंडिया मूवमेंट 1947 में भारत आजाद। ठीक है, हाँ क्लियर। चलिए आगे, इसके लिए आप मेरा स्पेक्ट्रम का क्लास देखो, नेपाल में काठमांडू में रेजिडेंसी बनी थी, सब पढ़ाया ना बेटा आप लोगों को, कौन रेजिडेंसी बनी थी वहां पर, सॉरी ब्रिटिश ब्रिटिश रेजिडेंट बैठाया गया था काठमांडू में, कैसे कुमाऊं गढ़वाल ले लिया गया था, सुगौली की ट्रीटी, सब पढ़ाया है जी। पहले देखिए आप एक बार, वो मिल पता चलेगा आपको। ओके हाँ देखो भाई, सेशन को लाइक करते चलो, मोटिवेशन हाई होना चाहिए कल की क्लास के लिए। Known as the grand old man of Indian nationalism. पहले आप दादा भाई नौरोजी के बारे में पढ़ लो, फिर मैं ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी सबसे बेस्ट पढ़ाता हूं अभी, ठीक है। हाँ, grand old man of Indian nationalism, भारतीय राष्ट्रवाद के, ठीक है, सबसे ग्रांड ओल्ड मैन, बुजुर्ग, और काफी सम्मान सम्मान था इनका। He was elected to Bombay Municipal Corporation and Town Council during the 1870s. Elected to the British Parliament in 1892, he founded the Indian Society in 1865 and East India Association in 1866 in London. तो देख रहे हैं आप, इंडियन सोसाइटी 1865 में, लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन स्टैब्लिश किया 1866 में। He was elected thrice as the president of Indian National Congress. बेटा ये स्टेटमेंट आ जाते हैं, इनके ऊपर एमसीक्यू आ जाता है। Consider the following options regarding Dadabhai Naoroji. चार पांच स्टेटमेंट देगा, वहां पे एक दो गलत होंगे, आपको वहीं से आंसर निकालना है, एलिमिनेट हो जाते हैं। एक पॉइंट गलत होगा, नीचे ऑप्शन में जाओ एलिमिनेट हो जाएगा, लेकिन इसके लिए इतना जाना, इतना आना तो चाहिए, वो पढ़ लो एक बार।
ठीक है, yes. His book poverty and un British rule of India, ठीक है, of the British in India 1901 में। इनकी बुक में क्या था, इनकी जो बुक थी poverty and un British rule of India of British in India, उसी में इन्होंने कंसेप्ट दिया था ड्रेन ऑफ वेल्थ का, इसी बुक में। मैं बताऊंगा अभी होता क्या है। Naoroji argued that India had exported an average of 13 million pounds worth of goods to Britain each year from 1835 to 1872 with no corresponding return. देखो दादा भाई नौरोजी कहते हैं, आर्ग्यू करते हैं कि इंडिया ने, ठीक है, एवरेज 13 मिलियन पाउंड का एक्सपोर्ट किया, ठीक है, ब्रिटेन को हर साल 1835 से 1872 के बीच में, और इसके, इसके ठीक है, और उसका कोई भी कॉरेस्पॉन्डिंग रिटर्न नहीं था। मतलब हमारे यहां से पैसा गया, इतना पैसा हर साल 1835 से 1872, मतलब 32 इयर्स, 32 साल तक। 32 साल होगा, 27 साल, 27 साल होगा ना। हाँ देखिए, नहीं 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 भाई, 37 साल है, मैथ भी गड़बड़ा गया, चलो कोई बात नहीं, मैथ की क्लास नहीं है, ठीक है। ये फैक्ट हुए, ये तो तुम पढ़ लेना। अब मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ाता हूं ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी। सुना इस थ्योरी के बारे में? जी। हिस्ट्री की क्लास ऐसी ना कि पढ़ाते जाओ, खासकर कंसेप्चुअल वाली, मजा आता है। ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी अगर आपको पढ़ना है तो पहले पूरे इंडिया को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, मतलब पूरे इंडिया को नहीं, पूरे इंडियन टाइमलाइन को, ब्रिटिश की कॉलोनियल टाइमलाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो। ये आपको क्लास इलेवेंथ इकोनॉमिक एनसीईआरटी का पहला टॉपिक है, अगर आपको डिटेल में पढ़ना तो वहां देख लेना, क्लास इलेवेंथ इकोनॉमी एनसीईआरटी का, ठीक है। हाँ, drain of wealth theory, drain of wealth theory में मैं आपको यहां पे थोड़ा सा कनेक्ट करूं। सबसे पहले जो एक फेज चला ना, उसे हमने कहा ट्रेडिंग फेज, वाणिज्यवाद। ये चला 1757 से 1813 तक, ठीक है जी हाँ। कुछ कंपनसेशन नहीं मिला बेटा। फिर आया इंडस्ट्रियल फेज, ये चला 1813 से आ, 1857 तक। फिर आया फिनेंशियल फेज, ये फेज 1857 ऑनवर्ड्स, मतलब ऑनवर्ड्स नहीं लिख सकते, 1947 तक। <laughs> खैर चल रहा है, विरासत में मिला हुआ अभी भी चल रहा है, लेकिन उसके रूप बदल गए हैं। ट्रेडिंग फेज क्या बेटा, बैटल ऑफ प्लासी आपने सुना है? 1757। बैटल ऑफ बक्सर आपने सुना है? 1764। ये दो युद्ध हुए। इसके पहले क्या था मैं आपको बता दूं। इससे पहले व्यापार होता था। आपको मालूम है व्यापार में क्या होता था? इकोनॉमिक एनसीईआरटी दूसरे टीचर पढ़ा रहे ना, हो गई है शायद। हाँ, तो व्यापार में होता क्या था समझेंगे। व्यापार में यह होता था कि ब्रिटिश अपने यहां से बुलियंस लेकर आते थे। बुलियंस समझते हैं ना, ठीक है, हाँ, बुलियंस लेकर आते थे, सोने चांदी के सिक्के, और हमारे यहां से गुड्स खरीद के जाते थे। अब समझो वो बुलियंस लाते, हमें देते, हमसे रॉ मटेरियल लेके जाते, फिर बुलियंस देते, फिर रॉ मटेरियल लेके जाते, लेकिन हम ब्रिटिश से कुछ नहीं खरीदते। तो क्या धीरे धीरे हम ब्रिटेन के बुलियंस मतलब गोल्ड और सिल्वर के कॉइन्स को अपने यहां पे सिंक करते जाते थे, मतलब हमारे यहां पे वो पूरा पैसा स्टोर करते जाते थे। मतलब इंग्लैंड का सोना चांदी हम लगातार निगल रहे थे, हम एब्जॉर्ब कर रहे थे। जी हां, क्योंकि हमें इंग्लैंड से कुछ खरीदना नहीं था। तभी क्या हुआ कि क्राउन ने कंपनी को एक दिन पकड़ा, बोले क्या कर रहे हो? तो बोले सर व्यापार कर रहे हैं। बोले ऐसे व्यापार करोगे ना तो एक दिन ऐसा दिन आ गए भीख मांग के खाना पड़ेगा। बोले क्या हुआ सर? बोले तुम सारे सोना चांदी तो इंडिया को दे रहे हो, तुम रॉ मटेरियल ला रहे हो, लेकिन वो हमसे कुछ खरीदते नहीं, तो हमारा सोना चांदी हमारे पास आ ही नहीं रहा है। तुम ऐसे ही करोगे तो एक दिन सारा सोना चांदी इंडियंस के पास चला जाएगा और तुम्हारे पास बच-, बचेगा गेहूं चावल और कॉटन, वो भी कुछ दिन के लिए। फिर तुम कर लेना देश आबाद। अब अगर तुमने अपनी स्ट्रेटजी में चेंज नहीं किया तो हम तुम्हें कंपनी से, मतलब हम तुम्हें इंडिया से वापस बुला लेंगे। अच्छा, कंपनी के ऊपर प्रेशर, कंपनी के ऊपर प्रेशर, कंपनी ने क्या किया, ठीक है, battle of Plassey, battle of Buxar का युद्ध लड़ा। अब इनको मिल गया दीवानी राइट्स। मिला था ना बेटा दीवानी राइट्स, बताइए। दीवानी राइट्स का मतलब यह था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है अब वह बंगाल, बिहार, उड़ीसा में लोगों से टैक्स कलेक्ट करेगी। अब दीवानी राइट्स में क्या हुआ कि इन्होंने टैक्स कलेक्ट किया, इसी टैक्स से क्या खरीदा, रॉ मटेरियल खरीदा, ठीक है, और यही रॉ मटेरियल को कहां ले गए? लंदन ले गए। तो क्या इन्होंने टैक्स के पैसे को गुड्स में कन्वर्ट करके लंदन ले गए? जी हां, इसी को दादा भाई नौरोजी ने एक्सप्लेन किया था। इसी को दादा भाई नौरोजी ने एक्सप्लेन किया था। आया समझ में? जी। मतलब आप टैक्स लो, रॉ मटेरियल लो और लेके लंदन जाओ। और इस तरीके से अब क्या ब्रिटेन से पैसा आ रहा है? नहीं, ब्रिटेन का पैसा ब्रिटेन में, बुलियंस वहीं पे, वो यहां पे टैक्स उगाते, उसी टैक्स से रॉ मटेरियल खरीदते और वही रॉ मटेरियल इंग्लैंड ले जाते और बेचकर प्रॉफिट कमाते। मतलब जो पैसा अब तक इंग्लैंड से आ रहा था वो बंद हो गया, अब हमारे यहां से पैसा ट्रांसफर होने लगा। दादा भाई नौरोजी ने बोला it is known as the first phase of the first phase of first phase of reign of wealth. बताओ जल्दी से, समझ में आया? समझ में आया? Tell me my dear future IAS officers. ठीक, हम्म, इंडस्ट्रियल फेज, अब ये क्या था थोड़ा समझ लो। इस फेज में क्या हुआ, let me explain. आप सभी को मालूम है 1813 में एक चार्टर एक्ट आया था, ठीक है, हाँ, चार्टर एक्ट 1813, 1813 में, ठीक है, हाँ, 1813 में ये जो चार्टर एक्ट आया था, क्लियर है, इसने क्या किया, दो अकाउंट बांट दिए, एक रेवेन्यू अकाउंट, एक कंपनी का ट्रेड अकाउंट। मतलब इसका क्या था, देखो ब्रिटिश क्या करते थे, इंडिया के लोगों से टैक्स लेते, उसी टैक्स को जो लेते तो क्या ये रेवेन्यू था? जी हां, ये रेवेन्यू अकाउंट का पैसा था। इसी रेवेन्यू अकाउंट के पैसे को ये रॉ मटेरियल खरीदते, मतलब किसमें शिफ्ट करते, ट्रेड अकाउंट में, और फिर इस पैसे से लंदन क्या लेके जाते, रॉ मटेरियल। तो टैक्स के पैसे को ट्रेड अकाउंट में भेजकर उससे रॉ मटेरियल खरीद के इस पैसे को रॉ मटेरियल के रूप में कहां ले गए, लंदन।
हमारे किंग्स दीवानी राइट्स दे सकते हैं बेटा, किंग्स को धो धो के मारा था इन्होंने, ठीक है। हाँ, शाह आलम नदी में कूद के बचे थे, शुजाउद्दौला को बाद में सरेंडर कर दिया, मीर कासिम की हत्या कर दी, इसलिए दिया, ना देते तो गला काट देता ये। क्लियर जी। अब देखो, अब फिर 1813 में आपने देखा होगा कॉन्टिनेंटल पॉलिसी ऑफ नेपोलियन मैंने आपको पढ़ाई है, ठीक है। मैं आपको बता दूं क्या होता है। जब नेपोलियन ने यूरोप के सभी देशों को बोल दिया कि तुम अगर ब्रिटेन से व्यापार करोगे तो तुम मेरे दुश्मन होगे, तो किसी ने भी ब्रिटेन से व्यापार नहीं किया। तो ब्रिटेन की जो कंपनियां अब तक इंडिया में केवल एक ही कंपनी आती थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, लेकिन जो ब्रिटेन की कंपनियां यूरोप में काम कर रही थी अब उनको परमिशन दिया गया कि अब तुम इंडिया में जाके ट्रेड करो। तो आपने देखा होगा 1813 में trade monopoly of East India Company abolished, ये सुना था ना आपने? यस, क्लियर है। ट्रेड मोनोपोली ऑफ, ठीक है, trade monopoly of East India Company in India abolish, मतलब दूसरी और कंपनियां इंडिया आ गई। तो फिर इनसे बोला गया, इनसे बोला गया कि अब तुम व्यापार में रेवेन्यू का पैसा नहीं लाओगे, अब तुम रेवेन्यू के पैसे से व्यापार नहीं कर सकते, मतलब जो पैसा तुमने टैक्स से कमाया है अब इस पैसे पे तुम डायरेक्ट, ठीक है, हाँ डायरेक्ट उससे एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा निकालोगे, बचा पैसा शेयर होल्डर को दोगे, तुम व्यापार नहीं करोगे, ठीक है। अब लेकिन दो चीजों पे परमिशन दे दी गई, एक टी पे और एक trade with, trade with China. Trade with China मतलब बोला गया कि एक तो तुम चाय पे कर सकते हो मोनोपोली तुम्हारी, और एक ट्रेड विथ चाइना, तुम चीन के साथ व्यापार कर सकते हो, ये तुम्हारी मोनोपोली है, चीन में और कोई नहीं जाएगा। बोले okay thank you so much sir. अब इन्होंने क्या किया, अब इनका रेवेन्यू अकाउंट ट्रेड अकाउंट से सेपरेट हो गया। समझिएगा बेटा, इतना डिटेल तो किताब में मिलेगा ही नहीं। ये ड्रेन ऑफ वेल्थ फेज मिलेंगे आपको उसमें, ड्रेन ऑफ वेल्थ इतना क्लियर नहीं मिलेगा। अब क्या हुआ कि जो रेवेन्यू अकाउंट था उसका पैसा ये डायरेक्ट ले जाना था, इससे कंपनी के शेयर होल्डर्स को लॉस होने लगा। तो कंपनी ने बोला कि चलो एक काम करते, इंडिया तो हमारे अंडर में है, इंडिया में लोगों से फोर्सफुली इंडिगो की खेती कराएंगे, कॉटन कराएंगे, सिल्क कराएंगे, मतलब रेशम वगैरह की खेती होगी और इनको बाहर बेचेंगे। लेकिन अब इंडियन कॉटन फॉरेन मार्केट में कोई डिमांड ही नहीं, क्योंकि अब उससे अच्छे कॉटन अफ्रीका और अमेरिका से आने लगे, बड़े बड़े रेशे वाले रेशम आने लगे। अब इंडियन सिल्क और इंडियन कॉटन की डिमांड उस लेवल पे नहीं थी और ब्रिटिश को होने लगा, कंपनी को होने लगा लॉस। तो कंपनी ने इंडियन लोगों से खेती करवाई ओपियम की, सुना है ना आपने, बिहार में होती थी अफीम।
क्लियर? और इस ओपियम को इन्होंने बेचा कहां पे? चाइना। यहां नहीं लिखना है, यहां लिख देते हैं चाइना, ठीक है। अब क्या होता था, अब अच्छे अच्छे कॉटन और, और सिल्क कहां मिलेंगे? चाइना में। अब चाइना में मिलेंगे तो चाइना को तुम क्या दोगे, क्योंकि तुम पैसा तो दे नहीं सकते, तुम्हारे पास बस भारत में जमीनें हैं और तुम भारत में जो भी पैदा करोगे चीन में सब कुछ है, चीन को कुछ चाहिए नहीं। तो चीन में क्या नहीं है? तो चीन में बच्चे परेशान है, वैकेंसी नहीं आ रही है, बच्चे टेंशन में है। उगाया भारत में अफीम, चीन में पहुंचाया, पहले पुड़िया पुड़िया पहुंचाया, फिर चीन के बच्चे भी बोले अरे पेपर में वैकेंसी नहीं आ रही लाओ। बोले वाह आनंद, पूरा चीन नशे में झूम रहा है और चीन के लोगों से जो पैसे कमाए उस पैसे से वहां कॉटन खरीदा, उस कॉटन को इंग्लैंड बेचा और वहां से बने हुए प्रोडक्ट इंडिया लाए और व्यापार किया। दादा भाई नौरोजी कहते हैं जब इनका रेवेन्यू अकाउंट और ट्रेड अकाउंट अलग हो गया तो ये भारत से जो टैक्स लेते थे वो तो ले ही गए, साथ में इंडियन रॉ मटेरियल को इन्होंने ओपियम को चीन में बेचा और चीन में बेच के वहां से कॉटन खरीदा उस पैसे से, और उस कॉटन और सिल्क को ले जाकर लंदन बेचा और लंदन बेच के उससे प्रॉफिट कमाया, और इस प्रकार से इन्होंने इंडिया का फिर यूज किया, और इस प्रकार से इन्होंने इंडिया का फिर यूज किया, और इस प्रकार से इंडिया से रॉ मटेरियल ये चीन के रास्ते ले गए और इन्होंने ट्रायंगल सेट कर दिया लंदन चाइना इंडिया का। इसे कहते हैं second phase of drain of wealth. London India और चाइना। आ गया समझ में? Second phase of drain of wealth. मेरे क्लास थोड़ी सी एडवांस रहेगी बेटा, डिटेल में मैं टाइम पास नहीं करता हूं, ठीक है, तो थोड़ा सा दिमाग पे जोर लगाओगे तो समझ में आ जाएगा। Second phase of drain of wealth, clear my dear future IAS officers, all clear? मजा आया? जल्दी बताओ तभी तो मजा आएगा। आया मजा? जी हाँ। नेक्स्ट फेज आया फिनेंशियल फेज। फिनेंशियल फेज में क्या होता था सुनो, फिनेंशियल फेज में क्या था, ये इंडिया में इन्वेस्टमेंट बढ़ने लगा। तो इस समय ड्रेन ऑफ वेल्थ जानते हो कैसे हुआ? मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए ये ब्रिटिश का वहां पे ऑफिस है और वहां पे जो ब्रिटिश का ऑफिस है वहां पे एक व्यक्ति है एसओएसआई, ठीक है, यस क्लियर, एसओएसआई सुना, secretary of state for India, जो इंडियन डेमोक्रेटिक हेड था, लंदन में बैठता था, जो वाइसरॉय के ऊपर होता था। तो एक वहां पे ऑफिस है एसओएसआई का, secretary of state for India. ये ग्राफ बना लेना बहुत जरूरी है, बहुत कंफ्यूजन आता है। ये जो व्यक्ति है ये व्यक्ति जो है ये आना चाहता है इंडिया, ये ब्रिटिश ट्रेडर है। कौन है? ब्रिटिश ट्रेडर, ब्रिटिश का व्यापारी। वो इंडिया आके रॉ मटेरियल ले जाना चाहता है, कहां पे? इंग्लैंड। अच्छा, तो वो जब इंडिया आ रहा है, ठीक है, रॉ मटेरियल लेने इंडिया, जब वो इंडिया आना है उसको रॉ मटेरियल लेना है, तो वो डायरेक्ट पैसा लेके इंडिया नहीं आएगा, ये पहले पाउंड देगा इनको, किनको? एसओएसआई को। एसओएसआई इस पाउंड की जगह इनको देंगे, ठीक है, काउंसिल पेपर, ठीक है, हाँ, या फिर बिल ऑफ एक्सचेंज, एक पेपर देते थे जिस पेपर में यह लिखा रहता था कि इतने पाउंड के बदले में इतना रुपया इनको दे देना जब ये भारत आए। अब ये लेटर, काउंसिल लेटर या पेपर, काउंसिल पेपर लेकर इंडिया आते थे, और जब ये इंडिया आते थे तो इंडिया में आपने देखा होगा हमारे यहाँ पे तीन बैंक बने थे आगे चल के, ठीक है। एक आपने देखा होगा bank of Calcutta, bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras, ठीक है, हाँ, 1806 और 1840, 1843 तीन बने थे। अब ये जब इंडिया आते तो इनको इंडिया में उन्हीं बैंकों से इनको पाउंड के बदले में रुपया दे दिया जाता, ठीक है, और ये रुपए से जाते हैं इंडिया में रॉ मटेरियल खरीदते, और ये रॉ मटेरियल लेकर इंग्लैंड चले जाते हैं। क्या पैसा इंडिया आया? बताइए बेटा। ये रेवेन्यू मतलब टैक्स, जो भी लैंड रेवेन्यू था, ठीक है, जो भी दूसरे टाइप के टैक्स थे, ये सब रेवेन्यू था इनका। रेवेन्यू अकाउंट मतलब जो पैसा ये एडमिनिस्ट्रेशन से कमाते, जैसे हमारा सरकार, हाँ बेटा, एक्सचेंज रेट के अकाउंट अकॉर्डिंग पाउंड देते थे, ठीक है। <laughs> अरे बहुत बहुत, बहुत बेसिक सी चीज है। मान लो, मान लो मैं एक ब्रिटिश हूं और मुझे इंडिया में जाके रॉ मटेरियल खरीदना है, तो मैं डायरेक्ट पाउंड लेकर आके इंडिया से खरीद सकता हूं ना। आजकल तो यही होता है ना कि अंग्रेज हमें डॉलर देगा, हमसे गुड्स ले जाएगा, लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। अब मुझे अगर इंडिया आके रॉ मटेरियल खरीदना है तो नियम ये थे कि जो भी ब्रिटिश ट्रेडर्स इंडिया से मटेरियल खरीदना चाहते हैं वो अपना पाउंड पहले सबमिट करे, कहां पे? एसओएसआई के पास। तो पैसा कहां चला गया? एसओएसआई के पास। एसओएसआई से वो जो पैसा जो एसओएसआई को ट्रांसफर हुआ secretary of state for India को, ठीक है, वो पैसा उनके पास चला गया। उसके बदले उन्होंने एक लेटर दिया, काउंसिल लेटर। उस लेटर को लेकर, ठीक है, ये आ गए इंडिया। इंडिया में जब आए तो इनको इंडियन बैंक से या जो भी उनके उस समय क्या कहते थे उसको, आ, एक्सचेंजर या ऐसा कुछ नाम लेते थे, मैं भूल रहा हूं, अभी मैं बताता हूं, अभी याद आ जाएगा मुझे, ठीक है। वहां पे देते थे, वहां पे उसके बदले उनको रुपया मिलता था। क्या ये वो रुपया है जो इन्होंने रेवेन्यू अकाउंट में कमाया? जी हाँ, जो ब्रिटिश भारत में लोगों से टैक्स लेते थे वही पैसा जो पेपर में लिखा रहता था उतना पैसा उनको मिल जाता था। वो उसी पैसे से रॉ मटेरियल खरीदते थे और रॉ मटेरियल खरीद के इंग्लैंड चले जाते थे। लेकिन जो पैसा इंग्लैंड से इंडिया आना था वो नहीं आया, बल्कि इंडिया में ही टैक्स का पैसा वो पेपर दिखा के उस आदमी ने लिया, उससे रॉ मटेरियल खरीद के वहां चला गया। फिर हमारे यहां लोगों ने क्वेश्चन पूछा, अरे ओ ब्रिटिशवा, तुम इतना पैसा लेके क्या करोगे यार? तो ब्रिटिश कहता है मैं इतना पैसा तुम्हारे लिए रहा, ले रहा हूं, मैं इस पैसे से तुम्हारे बोझ को खत्म करता हूं। हमने कहा क्या करते हो? उन्होंने बोला मैं इससे होम चार्जेस पे करता हूं। क्या पे करता हूं? होम चार्जेस। ठीक है, होम चार्जेस। आ गया बेटा समझ में? अब आपको बस एक ही चीज नहीं समझ में आएगी, होम चार्जेस क्या हो, मैं भी समझाता हूं। पहले ये बताओ, इतना समझ में आया? जल्दी बताओ, ये रिलेशन समझ में आया तब मैं होम चार्जेस बताऊं, ये रिलेशन समझ में आया तब मैं होम चार्जेस बताऊं, ठीक है। हाँ टेल मी, ये रिलेशन समझ में आना चाहिए तब होम चार्जेस बताने में मजा आएगा। ओके देखो होम चार्जेस क्या है, देखो नोट थी आपके पास। Company share holders living in Britain, जो कंपनी के शेयर होल्डर्स ब्रिटेन में थे उनको कंपनी के रेवेन्यू अकाउंट का पैसा दिया जाता था। Guaranteed interest to investors in railway, जिन लोगों ने हमारे अठारह सौ तिरपन में रेलवे आई ना, तो जिन लोगों ने रेलवे में इन्वेस्टमेंट किया था उनको इंटरेस्ट दिया जाता था। बोले अरे वाह, रेलवे तुम अपने लिए लगाए और ब्याज हमसे लो। मान लो तुम्हारा पड़ोसी कार खरीद के लाया और कार पे खुद चल रहा है, बस तुम्हारे घर के सामने पार्किंग कर रहा, तुमसे कहता है इंस्टॉलमेंट जा रही है बीस हजार रुपए महीने की, दस हजार तुम भी दे दो। तो आज तुमसे कोई बोल दे तो तुम गिरा के मारो उसको, कार भी ना खड़ी करने दो। लेकिन यहां तुम ट्रेन अपने लिए, जिस समय इंडियंस को चाहिए था रोटी, जब लोग भूख से मर रहे थे, तब तुमने हमें ट्रेन दे दिया। हम ट्रेन देख के क्या करेंगे भाई, मेरे जेब में वो एक रुपए नहीं है, मुझे चाहिए खाना, और सरकार चलवा रही है नया एयरपोर्ट बनाएंगे, दीपक सर के घर के सामने एयरपोर्ट वहीं बनाएंगे। <laughs> अरे बना क्या करोगे यार, खाने को पैसे नहीं है, एयरपोर्ट लेके क्या करेंगे, देखते रहेंगे बालकनी से, ये फ्लाइट गई, ये आई, ये गई। इसी तरह हमारे हालात थे। जिस समय हमें रोटी चाहिए था, कपड़ा चाहिए था, उस समय तुमने हमें ट्रेन दे दिया, वो हमारे किस काम का। और देख रहे हो, और उस पर हमसे ब्याज लिया। क्या बात है।
ठीक है, क्या बात, बाकी आप क्या ही कह सकते हैं। ठीक है, pensions to retired officials and generals, जो रिटायर्ड ऑफिसर थे, जो जनरल्स थे, उनको पेंशन, मतलब तुमने यहाँ ब्रिटिश इंडिया में काम किया, वो भी ब्रिटिश के लिए, और तुम जब रिटायर हो गए तो तुम्हारे लंदन में घर में तुम्हारे पास पैसा भी हमसे जाए। Why interest for the money borrowed from England to meet war expenses for the British conquest of territories in India as well as outside India. देख रहे हो, कनेक्ट कर रहे हो, बताओ। ठीक है, मतलब जो भी पैसा बोरो किया गया है इंग्लैंड से वॉर एक्सपेंस के लिए, मतलब युद्ध हो गया साउथ अफ्रीका में, पैसा इंग्लैंड से गया, बोले ब्याज भारतीय दो, अरे वाह यार, हाँ वॉर हो गया मराठा के साथ, मतलब सॉरी वॉर हो गया अफगानिस्तान के साथ, पैसा इंडिया भरे, वाह भाई। British conquest of territories in India as well as outside India, जैसे म्यांमार, म्यांमार के साथ युद्ध किया, लॉस में ब्रिटिश गए, बोला भारतीयों से टैक्स ज्यादा बढ़ा के लो, हमने इनके लिए युद्ध लड़ा। अरे वाह, देख रहे हो, देख रहे हो विनोद? <laughs> हाँ, this is called home charges. क्या ये पूरा रिलेशन समझ में आया? ठीक है, हाँ पूरा रिलेशन समझ में आया, बोल दो भाई, मजा आ जाएगा। क्या अब आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ? ब्रिटिश ट्रेडर पाउंड लेकर जाएगा किसके पास? एसओएसआई के पास। एसओएसआई से क्या देगा? काउंसिल पेपर। काउंसिल पेपर लेके जाएगा एक्सचेकर के पास, उससे रुपया लेगा, उस रुपए से रॉ मटेरियल लेगा, रॉ मटेरियल लेके लंदन जाएगा। और ये जो एसओएसआई के पास पाउंड का पैसा है उसे एसओएसआई ये भरेंगे, ये भरेंगे। इनके खाला का घर है, मैं होता तो इनको सही कर देता। <laughs> बताइए, कनेक्ट किया आपने? मतलब इंडियन टेरिटरी में वॉर हो तो भी तुम पैसा दो, इंडिया से बाहर हो तो भी तुम पैसा दो, ये तो वही वाली बात है। ठीक है, पड़ोसी घर में बारिश हुई, ठीक है, और छाता खरीद के हम ला रहे। <laughs> यह सब हिस्ट्री ऑप्शनल है, टेंशन मत लो। आगे समझ में बेटा? चल, ये खत्म हुआ हम लोग का पहला chapter. Now we are going to start the second topic. मजा आ रहा है, थोड़ा थोड़ा सा लेट चल रहा हूं मैं, क्या करूं, ऊपर ऊपर पढ़ाने का मन नहीं करता, तुम्हारा भी टाइम बर्बाद होगा।